हमेशा घर की लक्ष्मी को आपको हमेशा ज़्यादा कंफर्ट में रखना चाहिए, तभी माता लक्ष्मी भी खुश होती है। या ज्योतिष में भी, ज्योतिष शास्त्र में भी बताया जाता है कि घर में, घर की स्त्रियां हो ना, उनको हमेशा ज़्यादा कंफर्ट में आपको रहना चाहिए। पुरुष के तौर पर आप डिस्कम्फर्ट में रह लो चलेगा, परंतु स्त्रियों को हमेशा रखना चाहिए। तो भगवान आपकी इच्छा पूरी करते हैं। कैसे? जैसे कि आपका प्रश्न था, आपके विचारों से आपका सूक्ष्म शरीर बनता है और आपके सूक्ष्म शरीर से आपका स्थूल शरीर बनता है। यदि हम हमारे पूरी जीवन में आपको संभोग, संभोग और संभोग में ही रुचि रहती है, जैसे कि आजकल के युवाओं में ज्यादा रहता है sex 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 sex, everywhere they just see sex, तो ऐसे में आपको या तो सुअर या तो कबूतर का शरीर मिलता है। क्यों? क्योंकि यह ऐसे स्पीशीज है, ऐसे जीव है जो एक दिन में पचास पचास साठ साठ बार संभोग कर सकते हैं, वो भी अलग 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 उनके साथ। एट द सेम टाइम यदि आप पूरा जीवन भगवान की भक्ति में लगाते हो, औरों के कल्याण में लगाते हो और सही कर्म करने में लगाते हो, तो भगवान देखते हैं कि यह जो गुण है ये सारे दैवी गुण हैं, तो भगवान आपको स्वर्ग देंगे एट द एंड। यदि इन सभी को छोड़कर यदि आप पूरा जीवन भगवान को याद करते हो तो भगवान को पता चल जाएगा कि यह जो गुण है ये तो मेरे धाम के वासियों का गुण है, यहाँ धाम में रहने वाले लोग ही हैं जो मुझे निरंतर याद करते हैं।
नमस्ते, संगम टॉक्स की तरफ से मैं रुचि श्रीमाली आप सभी का आज की वार्ता में स्वागत करती हूँ। आज के हमारे वक्ता हैं प्रतीक प्रजापति जी। नमस्ते प्रतीक जी, संगम टॉक्स के प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। प्रतीक जी का जन्म गुजरात में हुआ था। अपनी इंजीनियरिंग की शिक्षा करने के पश्चात अगले चार वर्ष उन्होंने वैश्विक सभ्यताओं और सामूहिक मनोविज्ञान पर विभिन्न शोध किए। उसके बाद 7 वर्ष उन्होंने प्राचीन वैदिक ज्ञान का अध्ययन किया। साथ ही Bharat भ्रमण करते हुए उन्होंने ये पाया कि वर्तमान समस्याओं का समाधान हमारे वैदिक शास्त्रों में है। तो इस हेतु उन्होंने veducation एक साइट भी शुरू करी है। आप अब तक 3 पुस्तकें प्रकाशित कर चुके हैं, सनातन संस्कृति का मूल ज्ञान, वैदिक दिनचर्या और ब्रह्मचर्य। बहुत ही अच्छी पुस्तकें हैं ये तीनों। आज का जो हमारा विषय है इस वार्ता का, उसका विषय आपकी प्रथम पुस्तक सनातन संस्कृति का मूल ज्ञान, उस पर आधारित है। तो विश्व की जो सबसे प्राचीन सभ्यता के मूलभूत ज्ञान को आधुनिक समय में हम सरल तरीके से कैसे समझें, उसका प्रयास यहाँ पे किया गया है। आत्मा, परमात्मा, देवी देवता, योग, धर्म, कर्म, ये सब क्या है, ब्रह्मांड की संरचना कैसी है, समय का चक्र कैसे चलता है, हमारे शास्त्र कितने हैं, देवता कितने हैं, अवतार कितने हैं। और दुर्भाग्य की बात है कि ऐसे अनेक विषय हैं हमारी सभ्यता, हमारी संस्कृति से संबंधित जो हमें ही नहीं पता है। तो आइए आज हमारी इस वार्ता में हम इस विषय को प्रतीक जी से कुछ विस्तार से समझने का प्रयास करते हैं। तो प्रतीक जी, मेरा जो पहला प्रश्न है जो मैं सबकी तरफ से आपसे पूछना चाहती हूँ कि आपकी ये जो 3 पुस्तकें हैं, पहले इनके बारे में बताइए कि इसकी प्रेरणा कहाँ से मिली, आपको कैसे लगा कि मैं ये पुस्तकें लिखूं?
हम्म। सरल तरीके से बताए तो हम एक सेवक हैं जो धर्म की सेवा का प्रयास कर रहे हैं और भगवान की कृपा से अधिक से अधिक लोग हमसे जुड़ रहे हैं और इस जो जो हम प्रोजेक्ट्स बढ़ा रहे हैं धर्म के प्रचार के लिए, लोगों के भले के लिए, उसके अंदर धीरे धीरे लोग, अधिक लोग जुड़ रहे हैं। आप आप जैसे बड़े लोगों का भी हमें आशीर्वाद मिल रहा है और हम प्रयास कर रहे हैं कि धीरे धीरे धर्म का प्रचार हो और Bharat के अंदर जो युवा है वो वापस धर्म की ओर बढ़े उसके लिए। और इसी का प्रयास हमने लगभग चार साल पहले शुरू किया था veducation से प्रचार का, जो ऑनलाइन प्रचार का। जब कोविड और ये सब आया था तभी हमने ऑनलाइन शुरू किया था। उससे पहले हम लोकली कॉलेजेस में, स्कूल्स में या फिर जेलों में भी और गांव में यहाँ पर हम प्रचार करते थे लोकली ग्राउंड ग्राउंड पर। पर फिर ये कोविड आया और हमारा प्रचार वहाँ से स्थगित हो गया। और जैसे ही स्थगित हुआ फिर मेरे कुछ मित्रों ने बोला कि आप ये जो सिखाते हो आप ऑनलाइन सिखाना शुरू करो, ऐसे प्रचार बंद मत कीजिए। तो फिर हमने यह प्रचार ऑनलाइन शुरू किया, veducation शुरू किया। रामायण जब आई थी तब से हमने एक्चुअली शुरू किया था। आ, तो हम बता रहे थे कि जो रामायण में आप टीवी में देखते हो और जो हम पढ़ते हैं, क्योंकि मैंने जब रामायण पढ़ी थी और फिर हमने जब ये देखी तो पता चला कि काफ़ी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो टीवी की रामायण में कवर नहीं हो पा रही है। काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें टीवी में इतना बताया पर काफ़ी इतना सारा है जो बाकी रह गया है। तो फिर उनके कहने पर हमने वो उन टॉपिक्स पर पोस्ट बनाना शुरू किया और फिर लोगों ने रिक्वेस्ट करना शुरू किया कि आप वीडियोस भी बनाइए। फिर हमने यूट्यूब शुरू किया एंड वैसे ही हम लोगों की फिर तब तो हमारा हल्का सा चलता था कि लोगों के प्रश्न थे कि आप इसका क्लियर कीजिए, इसका क्लियर कीजिए, तो हम ऐसे ही करते थे। ओवर द टाइम लोग ज़्यादा जानना शुरू हुए, मुझसे ज़्यादा लोग जब सब जब जुड़ना शुरू हुए, पहले एक हज़ार दो हज़ार थे तो हर किसी को हम जवाब दे पाते थे, परंतु जैसे जैसे दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तब जाकर जब सत्रह सत्तर हज़ार लोग जब हमसे जुड़े, फिर हमारे लिए बहुत कठिन हो गया हर किसी को जवाब देने के लिए। तब जाकर हमने एक चीज़ नोटिस की कि अधिकतर लोगों के प्रश्न सेम प्रकार के थे। तब जाकर हमको यह रियलाइज हुआ कि Bharat के अंदर युवाओं को किस हद तक ज्ञान नहीं दिया जाता है। ये बेसिक जो है सनातन संस्कृति का, वही लोगों के पास नहीं है। तो अब हर किसी को तो हम पर्सनली जवाब दे नहीं सकते। तो और ये भी है कि वीडियो में भी आप दे देकर एक हद से ज्यादा नहीं दे सकते हो। जो जो हृदय में उतरे वो ज्ञान होता है ना, वो ऐसे वीडियो से इतना सरलता से नहीं दे पाओगे। तो फिर हमने डिसाइड किया कि हमें एक पुस्तक ऐसी लिखनी चाहिए जिसको पढ़ने के बाद Bharat के युवाओं के 99.99% प्रतिशत जितने भी प्रश्न है ना सनातन संस्कृति को लेकर, सारे एक ही पुस्तक में सारे सॉल्व हो जाने चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक पुस्तक पढ़ा फिर उनको लगा कि नहीं मुझे ठीक है, मतलब ये पता चला पर ये नहीं चला, ऐसा ऐसा कभी नहीं होना चाहिए। ऐसा एक ऑल इंक्लूसिव एक पुस्तक जो पढ़ने के बाद हर किसी को इतना सेटिस्फेक्शन हो जाए कि इतना तो मुझे पता भी नहीं था कि सनातन संस्कृति में एग्जिस्ट भी करता है, और इतना ऐसे लिखा जाए कि जिसने जीवन में भी एक पुस्तक नहीं पढ़ी है ना, वो व्यक्ति भी जब मेरा पुस्तक उठाए तो उसको सिर्फ पहला पेज पढ़ने के बाद वो पुस्तक रख ही ना पाए। सो, इस तौर पर मैंने डिसाइड करके मेरा जो अब तक का जितना भी ब्रांडिंग का जितना भी साइकोलॉजी का, मास साइकोलॉजी का जितना भी नॉलेज था सारा लगाकर हमने फिर यह एक पुस्तक लिखी जिसको हमने सनातन संस्कृति का मूल ज्ञान यह नाम दिया है और इंग्लिश में उसको बेसिक्स ऑफ सनातन सनातन संस्कृति के नाम से जाना जाता है, जिसको अधिकतर लोग जो लोग एजुकेशन से जुड़े हैं वो इसको बॉस बुक के नाम से जानते होंगे, B O S S, basics of Sanatan Sanskriti boss book. तो फिर हमने यह पुस्तक लिखी और आ, मैंने इसके अंदर 555 प्रश्न है जिसका लिस्ट भी हमने इसके अंत में दिया है, जिन लोगों को आ, देखना है वो देख पाएंगे। इन 555 प्रश्नों का जवाब हमने एक ही पुस्तक में दिया है। जो व्यक्ति इस पुस्तक को पढ़ेगा उसको हमारी गारंटी है कि जो धर्म के ऊपर जिनको डाउट्स रहते हैं ना, कि अपने ही धर्म पर डाउट रहता है कि अरे ये ऐसा क्यों, ऐसा है तो ऐसा क्यों, ऐसा है तो ऐसा क्यों, वो कभी डाउट नहीं रहेंगे। फिर जो बाहर के लोग हैं, अलग अलग धर्मों के लोग हैं, जो हमारे धर्म के लोगों को मिसगाइड करके चले जाते हैं कि अरे आपका धर्म तो ऐसा है, अरे आपके यहाँ तो ऐसा है, वो गलत गलत चीजें दिखाकर या फिर गलत गलत रेफरेंस देकर सबको आ, क्या क्या मिसगाइड करते हैं, तो वो इसके बाद बंद हो जाएगा, उसकी भी हम गारंटी लेते हैं। क्योंकि इसके अंदर हमने बेसिकली किया ये है कि शास्त्र को जो हमने आठ साल जो शास्त्र पढ़े, उन सारे शास्त्रों के टॉपिक्स को हमने कुल ग्यारह टॉपिक के अंदर हमने डिवाइड किया। ये ग्यारह टॉपिक है, ये रहे, आप देख पाएंगे, यह ग्यारह टॉपिक है। आत्मा का मूल ज्ञान, परमात्मा का मूल ज्ञान, देवी देवताओं का मूल ज्ञान, प्रकृति का मूल ज्ञान, योग का मूल ज्ञान, धर्म का मूल ज्ञान, कर्म का मूल ज्ञान, ब्रह्मांड का मूल ज्ञान, समय यानी काल का मूल ज्ञान, शास्त्रों का मूल ज्ञान और सनातन संस्कृति का मूल ज्ञान। इसके अंदर सारे शास्त्रों का, हमारा सनातन शास्त्र है, सारे शास्त्रों का जो एक कोर नॉलेज है वो सारा एक ही पुस्तक के अंदर हमने पैक कर दिया है। एक्चुअली इसका ओरिजिनल जो कॉपी था वो 1200 पेजेस का था, वो 1200 पेजेस का हमने डॉक्यूमेंट बनाया था, परंतु ऑब्वियसली उतना कोई नहीं पढ़ेगा और उसमें बहुत सारी चीजें ऐसी थी जैसे कि एक ही पॉइंट को प्रूव करने के लिए हमने 10-12 रेफरेंसेस दिए थे अलग अलग शास्त्रों से, जो कि हर हर कोई नहीं पढ़ पाएगा, हर कोई इतना डेप्थ में जा भी नहीं पाएगा और इनफैक्ट निन्यानवे प्रतिशत लोगों को आवश्यकता भी नहीं है इतना डेप्थ में जाने की। इसलिए फिर हमने उसको भी कंसाइज करने के बाद फिर ये ढाई सौ बुक का सिर्फ ढाई सौ पेजेस का यह पुस्तक लिखा लिखा जिसके अंदर सारा नॉलेज कोई भी व्यक्ति सिर्फ एक पुस्तक पढ़कर पा सकता है। और उसके बाद फिर जैसे यह पुस्तक पढ़ा तो बहुत खुश थे लोग। आप आप अमेज़न पर जाकर देखेंगे तो हर किसी का आप रिव्यू पढ़ पाएंगे कि लोगों के जीवन में कितना बदलाव आया है, लोगों लोगों ने कितना इसको अप्रिशिएट किया है। पर इतना सारा अप्रिशिएशन के बाद हर किसी का एक कंप्लेन आ रहा था कि आ, प्रभु आपने ये तो लेख दिया, ये सब तो ज्ञान तो मिल गया, पर इसको जीवन में कैसे उतारे अब। सो प्रैक्टिकल अप्रोच के लिए फिर मुझे लगा कि कोई एक बुक आना चाहिए जिसके जिसको पढ़कर, जिसमें कोई थियरी नहीं है, सिर्फ प्रैक्टिकल है, सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिकल है कि आपको करना क्या है। फॉर that फिर हमने लिखा वैदिक दिनचर्या, जो हमारा सेकंड पुस्तक है। ये पुस्तक के अंदर पूरा का एकदम छोटा सा पुस्तक है, पतला सा पुस्तक है। इसको अंदर हमने सारा हमने आ, पांच भागों में बनाया है: प्रभातचर्या, साधनाचर्या, दिनचर्या, रात्रिचर्या और श्लोक संग्रह। इससे अंदर इसको पढ़कर इसका जो पालन कर लेता है ना, उसका जीवन में आध्यात्मिक, आर्थिक, शारीरिक, मानसिक हर रूप से उसकी उन्नति होना शुरू हो जाएगी। इसकी भी हम गारंटी लेते हैं, कोई प्रश्न बचता ही नहीं है। इसका भी अगेन मेरे बात से नहीं मानना चाहिए लोगों को, क्योंकि देने वाला तो हर प्रॉमिस करता है, पर आप यदि अमेज़न पर जाकर लोगों के रिव्यू पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि लोगों के जीवन में भी क्या बदलाव आता है। देन अगेन थर्ड क्वेश्चन जो मुझसे सबसे ज़्यादा पूछा गया था वो यही था कि प्रभु ये सब ठीक है, ये सब कर लेते हैं, पर मतलब सब मिल गया, हम खुश हैं, पर देर इज वन थिंग जिससे हम अभी भी स्ट्रगल करते हैं, जो कि हर युवा अभी स्ट्रगल करता है, दैट इज ब्रह्मचर्य। लोगों को ब्रह्मचर्य का पालन नहीं कर पाते हैं। तो बोले ये वैदिक दिनचर्या पालन करने के बाद नाइन्टी प्रतिशत सारा प्रॉब्लम चला गया है, मतलब इतना नहीं होता है, परंतु फिर भी कहीं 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 फाइव टेन परसेंट कहीं रह जाता है। वो जो ब्रह्मचर्य का पालन होना चाहिए वो नहीं हो पाता है कहीं कहीं। फिर काफ़ी सारे ब्रह्मचर्य को लेकर प्रॉब्लम्स है जो पता ही नहीं है कैसे डील करना चाहिए लोगों को, तो उन सब के लिए आ, मुझे बहुत सारे प्रश्न आने लगे। और फिर again I can not answer to everyone. फिर हमने सोचा कि ब्रह्मचर्य को लेकर एक, एक ऐसी पुस्तक लिखे जिसमें गारंटीड हम गाइड बुक दे कि जो व्यक्ति इसको पढ़ेगा, इसको फॉलो करेगा, उसका ब्रह्मचर्य पालन होगा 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 ही। तो वैसे अगेन ये तीसरा पुस्तक हमने लिखा जिसका नाम है Brahmacharya, the ultimate action book for Brahmacharya. इसके अंदर लिटरल पॉइंट्स लिखे, आपको ये करना है, फिर ये करना है, ये करना है, एज इट इज यदि आप फॉलो करोगे तो आपका ब्रह्मचर्य पालन होगा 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 ही। ऐसे हमने एक एक करके पब्लिक डिमांड पर ही, हमने अधिकतर लोगों के डिमांड के पर ही यह तीन पुस्तक हमने लिखे हैं। और अभी आगे जो पुस्तक आ रहे हैं वो इसी के, इन्हीं पुस्तकों के पीछे हमने बताया है कि आगे कौन से कौन से वाले पुस्तक भी आ रहे हैं। जैसे कि अगला पुस्तक हनुमानतायन आ रहा है, हनुमान जी का पूरा इतिहास सारे शास्त्रों में से इकट्ठा कर कर हनुमान जी का जन्म से पहले से लेकर आज तक का, कलयुग के आज के दिन तक का जितना इतिहास है, सारा इतिहास एक ही पुस्तक में हनुमंतायन नाम इसी पुस्तक में आएगा। देन पक्व शास्त्र है, one zero eight laws for ultimate maturity, कोई भी व्यक्ति पढ़ेगा उसकी, उसके जीवन में इंस्टेंट, इंस्टेंट बदलाव आएगा, आ, क्योंकि मेच्योरिटी जैसे बढ़ती है लोगों के जीवन में बदलाव आते हैं। देन देयर इज पूर्व गीता, मतलब कि लोग कहते हैं कि गीता पढ़ने के बाद हमें समझ नहीं आई है, तो उनके लिए एक छोटी सी बुक होगी, जो व्यक्ति अब प्री गीता पूर्व गीता पढ़ लेगा उसको पढ़ने के बाद गीता उसको एकदम सरलता से समझ आना शुरू हो जाएगी। ब्रह्मचर्य आ गया है। देन अगेन देयर इज पौरुष शास्त्र, this is mostly for man, कि कोई भी पुरुष जब इसको पढ़ेगा तो उसके जीवन, उसका जीवन कंप्लीटली चेंज हो जाएगा। उसको पता चलेगा कि एक पुरुष को पुरुष कैसे बना जाता है, जो कि आज के समय में कोई नहीं सिखा रहा है। पहले के समय में सिखाया जाता था, अभी कोई नहीं सिखाता है। और बाकी रहस्य रामायण है, वो अगेन वो पूरा सीरीज आएगा। So these are most the books जो आगे काम कर रहे हैं। तो जैसे आपने पूछा, हमने हमारी मेजोरिटी जितने पुस्तकें है और आने वाली है उसके बारे में हमने आपको ब्रीफली जवाब दे दिया है।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रतीक जी, वाकई में ये पुस्तकें बहुत अच्छी हैं and will wait for your other books. आज हम आपकी जो पहली पुस्तक है बॉस, है ना, बेसिक्स ऑफ सनातन संस्कृति, सनातन संस्कृति का मूल ज्ञान, हम उस पे बात करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो उस पुस्तक को जैसे ही पढ़ना शुरू करते हैं, उसका जो फर्स्ट पेज है उसमें ऐसे आपने लिखा है कि भूल जाइए कि आप कौन हैं, कहाँ हो, क्या जानते हो और क्या मानते हो, और सब कुछ भूल के शांत एक कोने में बैठ के और आपको ये पढ़ना है।
हम्म हम्म हम्म।
I really love this beginning. तो ये, ये प्रारंभ कैसे, क्या सोच के, किस तरीके से, क्यों ये लिखा गया ये प्रारंभ?
आ, ये इसलिए हमने लिखा है क्योंकि जनरली अभी का जैसा लाइफस्टाइल है लोगों का, लोग जब भी कुछ भी पढ़ते हैं, कुछ सुनते हैं, हर किसी को मल्टीटास्क करने की बहुत आदत हो गई है। यह करते हुए वीडियो सुन लेंगे, यह करते हुए पढ़ते जाएँगे, कुछ ये करेंगे वो करेंगे। यह एक्चुअल तरीका नहीं है ज्ञान पाने का। एक रीजन यही है कि अधिकतर लोग ज्ञान को, विजडम को हृदय तक नहीं पहुँचा पाते, क्योंकि वह पूरे फोकस से पढ़ ही नहीं पाते। क्योंकि जब, और स्पेशली जब धर्म का ज्ञान आता है तब तो खास ये बात है, आप फिजिक्स केमिस्ट्री ये सब तो पढ़ पढ़ लोगे साइड साइड में भी चलेगा, क्योंकि वो रट्टा मारना है। एक रट्टा मारना अलग चीज है और एक हृदय में उतारना, जीवन में उतारना कंप्लीटली अलग चीज है। क्योंकि इसी के, इसी जो आपने जो यह स्टार्ट बताया उसी के पीछे हमने यह भी बताया है कि आ, ये रहा यहाँ पर पीछे के पेज में, आज हम इस ज्ञान की ओर उस तरह बढ़ेंगे जैसे एक आदर्श शिष्य आदर्श ज्ञान की प्राप्ति के लिए एक आदर्श गुरु की ओर बढ़ता है, अपने आप को संपूर्णतः मूर्ख जानकर, जो स्वीकारता है कि वो कुछ नहीं जानता और अपने मन को एक कोरा कागज बनाकर समर्पित कर देता है जिस पर कुछ प-, कुछ भी पहले से लिखा हुआ नहीं है। आज हम सिर्फ ज्ञान लेंगे नहीं, परंतु हम उस पर विचार विमर्श भी करेंगे जो हम कभी नहीं करते हैं। Now this is very important कि हम सिर्फ ज्ञान लेंगे नहीं, उस पर विचार विमर्श करेंगे। अधिकतर लोग ऐसे ऐसे पढ़ लेंगे, ऐसे ऐसे पढ़ लेंगे, खत्म। उसलिए उनके जीवन में कोई भी बदलाव वो नहीं ला पाते, वो अपने जीवन में उतार नहीं पाते हैं सारा जो भी ज्ञान है वो। इसीलिए यदि किसी को उतारना है अपने जीवन में तो उससे पहले उसका विचार विमर्श करना जरूरी है, और विचार विमर्श करने के लिए पहले शांत दिमाग से उसको गहना, मतलब और गहराई से पढ़ना आवश्यक है। तो ये प्री कंटेक्स्ट बहुत ही आवश्यक है। हम नहीं चाहते हैं कि इस चीज को कोई ऐसे चीपली ले जैसे कोई रैंडम बुक पढ़ रहे हैं। इसको एक दुनिया का सबसे इंपॉर्टेंट पुस्तक जानकर चले, क्योंकि सच में ये, ये ज्ञान, ये कोई मेरा ज्ञान नहीं है, ठीक है, मैंने सिर्फ कंपाइल किया है, तो मुझे कोई क्रेडिट नहीं जाता है, मैंने इसको आज की जनरेशन के लिए कंपाइल किया है। पर हाँ, है तो शास्त्रों से, तो शास्त्रों का ज्ञान यदि आप ध्यान से लोगे तो आपका जीवन बदलेगा ही। अभी आपने इतना इन्वेस्ट किया है, आपने लक्ष्मी दिया है इस पुस्तक के लिए, लिया है, समय निकाल कर पढ़ रहे हो, और ऐसा हो कि आपने ऐसे ही फटाफट पढ़ लिया, आपको जीवन में कुछ मिला नहीं, it's a waste of time. तो I, I take this as my responsibility. मैं ये समझता हूँ कि ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो व्यक्ति इतना समय लक्ष्मी सब देकर यह पुस्तक लेता है उसको उसका पूरा का पूरा फायदा मिले। दैट इज वाई मैंने पुस्तक की शुरुआत में ही बोला है कि पूरे ध्यान से पढ़ो, वरना साइड में रख दो अभी, जब समय मिले तब ध्यान से पढ़ो, पर ऐसे ही मत पढ़ लो रैंडमली।
वाकई में मतलब सिर्फ पढ़ना नहीं है, उसे जीवन में उतारना है, तो ये जरूरी है कि हम शांत मन से और अच्छे से उस पुस्तक को पढ़ें।
जी जी।
तो दूसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं प्रतीक जी। अ, पुस्तक में ही एक जगह आपने पंच महाभूतों की जहां बात करी है, तो ठीक है, पंच महाभूत हम सब जानते हैं, हमने पढ़ा है, लेकिन साथ में आपने तीन सूक्ष्म तत्वों की भी बात करी है, उनके बारे में बताइए।
हम्म हम्म जी अवश्य। अभी देखिए, जो आप पंच महाभूतों की बात करते हैं, जिनके पास बॉस बुक है, क्योंकि का, काफी लोग हमारे वेरिफिकेशन से जुड़े हैं, उनके पास होगा, काफी लोगों के पास हमारा बॉस पुस्तक। तो यदि आपको रिफर करना है तो बारह नंबर का पेज है, उसके ऊपर आप इसके बारे में पढ़ पाएंगे। हमने पहले पंच महाभूतों के बारे में बात किया है कि प्रकृति के प्राथमिक, हमारा शरीर किन से बना है। तो सबसे पहले पांच प्राथमिक महा प्राथमिक तत्वों से, भौतिक तत्वों से, जिनको हम पंच महाभूतों के नाम से जानते हैं, उससे बना है धरती, जल, अग्नि, वायु और आकाश। यह हमारा भौतिक शरीर ऐसे बना है, परंतु यह भौतिक शरीर तो हम जब मरते हैं तो यहाँ पर छोड़कर चले जाते हैं, वो यहीं पर इसी धरती पर विलीन हो जाता है। तो हमारा एक और शरीर है जो कि तीन सूक्ष्म तत्वों से बना है, जो कि हम मरने के बाद भी हमारे साथ कैरी करते हैं जब एक और शरीर में हम जाते हैं। यह जो तीन सूक्ष्म तत्व है वो यह है, पहला है मन, दूसरा है बुद्धि और तीसरा है मिथ्या अहंकार। इंग्लिश में जो लोगों को हिंदी में एकदम नहीं समझ आता है, मन मतलब कि माइंड, बुद्धि इज इंटेलिजेंस एंड मिथ्या अहंकार इज फॉल्स ईगो। यह तीन तत्व है जो हम हम हमारे आ, हमारे हमारे मृत्यु के बाद भी इस इस तीन को हम साथ में लेकर चलते हैं। हमारा जो आत्मा है, आत्मा के साथ यह तीन अटैच होते हैं हमारे, इसको हमारा सूक्ष्म शरीर कहा जाता है, जो हर जगह जाता है। अब आप मानव शरीर में जा रहे हो या फिर किसी और जानवर के शरीर में जा रहे हो या फिर पेड़ के शरीर में जा रहे हो, कहीं भी जा रहे हो, यह तीन हमेशा आपके साथ ही चलते हैं। So these are three subtle elements in English and Gujarati में सूक्ष्म तत्व कहा जाता है, जिससे हमारा शरीर बनता है, सूक्ष्म शरीर बनता है। और जैसे भौतिक शरीर है वो तो इन पांच तत्वों के बारे में अधिकतर लोग जानते ही।
इनके बारे में कभी, अ, सुना नहीं था, कभी पढ़ा नहीं था, आपने बहुत अच्छे से उसको क्लियर किया। इसी तरीके से, अ, जैसे हमारा जो कर्म सिद्धांत चलता है, तो कर्म सिद्धांत में कहते हैं कि जैसा आप कर्म करेंगे आपको आगे भोगना होगा, अगले जन्म में या इसी जन्म में आपको उसका, अ, उसका परिणाम, उसका रिजल्ट, आपको फल भोगना ही होता है।
हम्म हम्म
तो ये बात हम जानते हैं।
हम्म
उस पर एक आपने वाक्य लिखा है कि अपनी इच्छाओं को जैसा आकार देते हैं वैसा ही अगला जन्म मिलता है। सिर्फ कर्म नहीं, आपकी इच्छा भी इतनी, अ, इतना महत्व रखती है कि आपने जैसी इच्छा करी है आपको अगला जन्म वैसा मिल जाएगा।
हम्म जी
ये बात बहुत अच्छी लगी थी। पेज नंबर 15 पर है, उसके बारे में आप बताइए प्रतीक जी।
जी। एक्चुअली सही बोले तो आप, आपका जन, जो दूसरा जन्म होता है वो प्राइमरीली इच्छाओं से ही होता है, वो कर्म से होता ही नहीं है। कर्म का फल आपको मिलता है, दैट इज अनदर थिंग, परंतु आपकी इच्छाएं ही आपका अगला शरीर डिसाइड करती है। इसके बारे में जो हमने 15 नंबर पेज पर जो प्रथम जो अध्याय है आत्मा का मूल ज्ञान, उसके पंद्रह, चौदह और पंद्रह दोनों के ऊपर हमने बताया है कि जैसे कि हमने अभी अभी डिस्कस किया कि हमारा एक सूक्ष्म शरीर है जो बना है मन, बुद्धि और मिथ्या अहंकार से। तो यह सूक्ष्म शरीर का एक आकार होता है, वो आकार सूक्ष्म प्रणाली से बनता है, जो कि हमारे लिए समझना थोड़ा कठिन है, परंतु जैसे ही आप शास्त्रों का ज्ञान आगे लेते हो आप समझने लगोगे कि यह कैसे काम करता है। जैसे कि हमने इसी पुस्तक के अंदर चौदह नंबर के पेज के अंदर बताया है कि हम हमारे विचारों, इच्छाओं और कर्मों से हमारे सूक्ष्म शरीर को आकार देते हैं और वो सूक्ष्म शरीर हमारे स्थूल शरीर को आकार देता है। मतलब कि जिस जिन हम विचार हमारे होते हैं उससे हमारा सूक्ष्म शरीर बनता है और उसी सूक्ष्म शरीर से हमारा भौतिक शरीर बनता है। उदाहरण के लिए यदि हमारे विचार अस्वस्थ, अनियंत्रित है तो हमारे कर्म भी अस्वस्थ और अनियंत्रित होंगे, जिससे हमारा शरीर भी अस्वस्थ और अनियंत्रित होगा। लेकिन यदि हमारे विचार स्वस्थ और नियंत्रित हैं तब हमारे कर्म भी स्वस्थ और नियंत्रित होंगे, जिससे हमारा शरीर भी स्वस्थ और नियंत्रित रहेगा। और ज्यादातर समय इनकी वजह से ही हमारे आसपास का वातावरण और हमारे संबंध भी शुद्ध, स्वस्थ और नियंत्रित बनते हैं। उसका एक छोटा सा एग्जाम्पल हम ले, हम हमने यहाँ दो शब्द खास यूज किए, हम बहुत सारे शब्द यहाँ यूज कर सकते थे, हमने दो ही शब्दों का खास यूज किया है, अस्वस्थ और नियंत्रित, और उसके ऑपोजिट में स्वस्थ और नियंत्रित। अभी सोचिए अस्वस्थ विचार कैसे होते हैं, अनियंत्रित विचार कैसे होते हैं। अस्वस्थ विचार ऐसे होते हैं कि यार तो पिज्जा दिख रहा है, बड़ा ये पोस्टर बड़ा सही लगा है, और आज जेब में कुछ पैसे भी आए हैं, पापा ने दिए हैं, मैया ने दिए हैं, फिर नौकरी से मिला है, तो लगता है थोड़ा खा लेना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर यहाँ पर पिज्जा स्टोर है, सामने जिम है, अखाड़ा है, जो कुछ भी है, पर आपने यहाँ पर कौन सा चूज किया? यहाँ पर आपने पिज्जा चूज किया। यहाँ पर ये नहीं चूज किया कि मुझे जाकर आ, आ, थोड़ा व्यायाम कर लेना चाहिए, या फिर थोड़ा नियंत्रण अपने अपने भोजन पर नियंत्रण कर लेना चाहिए, या फिर सामने सब्जी की लारी थी लेट्स से, तो आपने सब्जी को नहीं चूज किया और आपने चूज क्या किया, फास्ट फूड को। तो यह आपका अनियंत्रित और अस्वस्थ विचार हुआ। यहाँ उससे आप यहाँ पर विचार हुआ, विचार से क्या हुआ, आपका मन बदला यहाँ। तो यहाँ क्या होगा, मन बदलने से कर्म बदला। आपने कर्म क्या किया, फिर आप गए पिज्जा की ओर, तो यह आपका कर्म भी हुआ अस्वस्थ और अनियंत्रित। और जैसे आपका कर्म कर्म वो हुआ, उसी के अनुसार आपका शरीर भी कैसे बनेगा फिर, अस्वस्थ और अनियंत्रित। सेम वे में आगे पुस्तक में पुस्तक से पढ़ सकते हैं हम। अब समझिए कि ये तथ्य मात्र रोजिंदा आदतों तक सीमित नहीं है, ये तथ्य जीवन और मृत्यु से परे तक लागू होता है। इसीलिए भगवान ने ये भौतिक संसार इसीलिए बनाया है कि क्योंकि हम जीवात्माएं हमारी निजी इच्छाएं पूरी करना चाहते हैं। भगवान ने संसार को डिजाइन ही इसी तरह किया है कि जैसा आप इच्छा करोगे वैसा आपको सब मिलेगा। ऐसे में इसलिए अपने पूरे जीवन के दौरान हमने अपनी इच्छाओं और को जैसा आकार दिया है, इन इच्छाओं को पूरा करने के लिए जो भी शरीर सबसे उपयुक्त है, हमें भगवान वही शरीर अगले जन्म में देते हैं। उदाहरण के लिए यदि हम जीवन भर भालू की तरह सोने में ही रुचि रखते हैं तो अगले जन्म में हमको भालू का शरीर मिलता है। जिसको सोना ही पसंद है, सूरज उग गया पर उठना नहीं है, उठकर नहा धोकर रेडी होकर जो जो हमारी दिनचर्या जो शुरू करनी है वो कुछ करना नहीं है, तो उसको भालू का शरीर मिलेगा। जिसमें भगवान ने क्यों भालू का शरीर दिया, इसलिए नहीं क्योंकि आपको दंडित करना है ऐसा कुछ है, भगवान इसलिए दे रहे हैं क्योंकि आपकी यह जो इच्छा है ना वो पूरी करने के लिए मनुष्य का शरीर सही नहीं है, भालू का शरीर सही है। तो आपका आदत आपको यदि सोने की लगानी है तो भगवान ने आपको बोला कि कोई बात नहीं, तुम्हें भालू का शरीर देंगे, आप शांति से सो। दैट इज वाई आपको भालू का शरीर मिलता है और आपकी सोने की इच्छा को बहुत अच्छे से आप पूरा कर पाते हो। वैसे ही यदि आपको भेड़िए की तरह मांस खाने में इतनी रुचि है, बार बार मांस खाना है, ये खा लो वो खा लो वो खा लो, तो आपको भेड़िए या कुत्ते का जमीन मिलता है, आपको कुत्ते का शरीर मिलता है। और आपकी जो मांस खाने की इच्छा है वो भगवान आपकी पूरी कर देते हैं, क्योंकि इस शरीर में आप पक, बिना पकाया मांस भी नहीं खा सकते, उसके लिए भी थोड़ा पकाना वो सब करना सब करना पड़ता है। पर आप कुत्ता या भेड़िया हो तो आप रॉ मांस जितना खाना है आप खा सकते हो। तो यह इच्छा भी भगवान आपकी पूरी कर देंगे। ऐसे ही last but not the least, यदि हम हमारे पूरी जीवन में आपको संभोग संभोग और संभोग में ही रुचि रहती है, जैसे कि आजकल के युवाओं में ज्यादा रहता है sex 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 sex, everywhere they just see sex, तो ऐसे में आपको या तो सुअर या तो कबूतर का शरीर मिलता है। क्यों? क्योंकि यह ऐसे स्पीशीज है, ऐसे जीव है जो एक दिन में पचास पचास साठ साठ बार संभोग कर सकते हैं, वो भी अलग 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 उनके साथ अप, तो और अपनी यौन इच्छाओं को पूरी कर सकते हैं, तो जो कि मानव शरीर में संभव नहीं है। मानव शरीर में आप दिन में एक दो बार, ज्यादा से ज्यादा तीन बार आप कर लोगे, फिर भी आपका शरीर उससे क्षीण ही होगा। तो मानव शरीर एक्चुअली संभोग के लिए बना नहीं। तो जब भगवान देखते हैं कि इसको ना इसके अंदर बहुत रुचि है, चलो इसकी इच्छा पूरी करते हैं ना, आपको कबूतर का शरीर दे देंगे, सुअर का शरीर दे देंगे, फिर आप कितनी भी सूरी पकड़ लो, कितनी भी कबूतरिया पकड़ लो, आपको जितना भी चाहिए। जिन लोगों को ये होता है ना कि मैं दस गर्लफ्रेंड बनाऊं, ये बनाऊं, वो बनाऊं, उनका अगला जन्म इसी के अंदर जाना है। तो भगवान आपकी इच्छा पूरी करते हैं। कैसे? जैसे कि आपका प्रश्न था, आपके विचारों से आपका सूक्ष्म शरीर बनता है और आपके सूक्ष्म शरीर से आपका स्थूल शरीर बनता है, और वो स्थूल शरीर जो अपनी इच्छाओं से आपने मन को बनाया है, उसी से आपका अगला जन्म डिसाइड होता है कि आप क्या बनाओ। इसीलिए भगवान, हम इसी बुक में आगे भी बताते हैं कि आपका शरीर आप खुद चूज करते हो कि आपको अगला शरीर कौन सा चाहिए। एट द सेम टाइम यदि आप पूरा जीवन भगवान की भक्ति में लगाते हो, औरों के कल्याण में लगाते हो और सही कर्म करने में लगाते हो, तो भगवान देखते हैं कि यह जो गुण है ये सारे दैवी गुण हैं, तो भगवान आपको स्वर्ग देंगे। आपको ऊपर के जो लोक हैं, स्वर्ग, क्या बोलते हैं, भूलोक, भुवलोक, स्वर्गलोक, जनलोक, तपलोक, महरलोक और ध्रुवलोक, ये सारे ऊपर के छह हैं, ठीक है। तो इनमें से जैसे आपकी कॉन्शियसनेस हाई होगी तो आपको ऊपर मिलेगा, लो होगी तो आपको नीचे जन्म मिलेगा। At the same time at the end यदि इन सभी को छोड़कर यदि आप पूरा जीवन भगवान को याद करते हो तो भगवान को पता चल जाएगा कि यह जो गुण है ये तो मेरे धाम के वासियों का गुण है, यहाँ धाम में रहने वाले लोग ही हैं जो मुझे निरंतर याद करते हैं। तो भगवान को पता चल जाता है कि अच्छा अभी इसकी इच्छा ये है कि निरंतर मुझे याद करे, तो यह मानव शरीर उसके लिए एक्चुअली आइडियल है नहीं। यदि इसको सच में पूरा जीवन मुझे याद करना है ना, तो उतना पूरा जीवन किया, प्रयास किया, हालांकि आइडियल नहीं है पर प्रयास किया, तो एक काम करो इसको बुला लो मेरे यहाँ, क्योंकि यहाँ पर वो निरंतर मुझे याद कर पाएगा। तो फिर आपको ये जन्म मृत्यु जरा व्याधि के चक्कर से निकाल कर वो आपको वहां पर भगवान अपने पास अपने धाम में बुला लेंगे, वहीं पर चले जाएंगे, जो कि हमारा जीवन का अंतिम लक्ष्य है। I hope this answers your question.
तो मतलब कर्म तो बाद में आता है प्रतीक जी, इच्छा पहले ही बहुत स्ट्रांग होती है कि इच्छा से ही वो निर्धारण चालू हो जाता है।
Exactly जी,
तो हमें हमारी इच्छाओं पर भी एक कंट्रोल चाहिए, इच्छाओं पर ही कंट्रोल चाहिए।
उसी से सब शुरू होता है। इच्छा पर कंट्रोल हो गया तो कर्म नहीं ही होगा, सब कुछ शुरू इच्छा शक्ति से ही होता है।
जी बिल्कुल, हाँ हाँ जी। और इच्छाओं को मूर्त रूप देने वाले, जो इच्छाओं जो हमने इच्छा करी है वो पूर्ण करने वाले होते हैं भगवान। तो वो भी एक प्रश्न होता है कि भगवान कैसे हैं, दिखते कैसे हैं, होते भी हैं या नहीं, हमने तो देखा नहीं है।
हम्म।
तो वो भी व्याख्या बड़ी सुंदर करी है आपने कि भगवान है कैसे, तो वो बताइए।
एक्चुअली भगवान जो चैप्टर है ना, यदि कोई सच में बड़े दुख में बैठा है, जिस मुझे बहुत मैसेज आते हैं, प्रतिदिन इतने सारे मैसेज आते हैं, और जब ये मैं पढ़ता हूँ तो ऐसा लगता है कि ये मैंने पुस्तक लिखा है, ये पूरा अब सफल है, ये प्रयास पूरा सफल है। जब ऐसे कुछ मैसेजेस मिलते हैं, काफी लोगों के ऐसे मैसेज आते हैं कि मैं इतने दुख में थी या था, जो कोई भी मैसेज कर रहा है, और मैंने आपका पुस्तक पढ़ना शुरू किया, सब कुछ अच्छा है, सब कुछ बहुत ही अच्छा है, सब ठीक है, पर जब हमने यह भगवान चैप्टर पढ़ाना है, जो परमात्मा चैप्टर जो कि यहाँ पर है, जिसको पढ़ना है वो पेज नंबर 18 से शुरू होता है। जब हमने यह पढ़ा ना, तब हमारी इच्छा शुरू हुई कि अब तो भक्ति करनी ही है। अब तक सोच रहे थे ये क्या लोग भक्ति भक्ति, क्या समय बिगाड़ रहे हैं, क्या ये कृष्णा कृष्णा राधा राधा शिव शिव, क्या करना है, ये सब सब बेकार है, मतलब ये पागलों की तरह करना है। पर जब उन्होंने यह चैप्टर पढ़ा, उसके बाद मुझे बहुत मैसेज आया कि हमें पता ही नहीं था कि भगवान कैसे हैं, यह चैप्टर पढ़कर हमको पता चला। अब जिनको पूरा जानना है वो आप पुस्तक में ही पढ़ पाएंगे, यही हम पूरा तो डिस्कस कर नहीं पाएंगे, पर हमको थोड़ा, आपको थोड़ा ब्रीफली बताते हैं कि भगवान कैसे हैं। तो भगवान की व्याख्या देखिए ना, तो अकेला sanatan dharma को छोड़ो, आप सारे धर्मों को देख लोगे ना, तो एक ऐसी व्याख्या है जो सारे धर्म अग्री करते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई ये बोलता है ये बोलता है, एक ऐसी व्याख्या है जो सारे धर्म अग्री करते हैं, जो कि वेदांत सूत्र का 1.1.2 जो सूत्र है उसके अंदर बताया गया है, जो जिस जो है यहाँ पर हमने लिखा है जन्मांधस्यत, मतलब कि जन्म आदि आस्य यतः, जन्म आदि मतलब कि उत्पत्ति आदि, उत्पत्ति जीविका और प्रलय, आस्य मतलब कि इस संसार का यतः जो जिससे होता है उसको भगवान कहते हैं। मतलब कि जिनसे समस्त अस्तित्व उत्पन्न होता है, जिसकी जीविका चलती है और जिस, जो अंत होता है वही भगवान है। मतलब कि भगवान ही सभी के स्रोत है। मतलब उत्पत्ति, उसका चयन और उसका अंत, उस सभी जिससे होता है ना वो भगवान है। तो यह हमने पहला इसका जो व्याख्या है वो यहीं पर दिया है। अब सोचिए, इस दुनिया में सब कुछ प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष मतलब कि परसीवेबल नॉन परसीवेबल, कहीं ना कहीं से तो आया ही है। सजीव हो या निर्जीव, सबका एक स्रोत तो है ही जहां से सब, उन सभी की उत्पत्ति हुई। उसका उत्पत्ति बिंदु जब आप खोजते हो तो वहां पर पता चलेगा कि वो चीज भी कहीं और से आती है। अब उसको भी आप ढूंढोगे तो वो भी कहीं और से आती है, उसको भी ढूंढ ढूंढोगे तो उससे भी ऊपर एक आपको उसका स्रोत मिलेगा। यह जो प्रारंभिक स्रोत है ना, जहां से सब कुछ आता है। जैसे कि आप बोलोगे मैं कहाँ से आया, मेरे माता पिता से। वो कहाँ से आए, उनके माता पिता से, उनके माता पिता से। उनको देखोगे तो आप ऊपर जाओगे तो जो हमारे सप्तर्षि है वहां से आएंगे, सप्तर्षि से देखोगे तो हमारे जो ऋषि मुनि गोत्र के मुनि है उनसे आएंगे, उनसे आगे देखोगे तो वो ब्रह्मा से आए हैं, ब्रह्मा किससे आए तो उनसे ऊपर, उनसे ऊपर। वो जब अल्टीमेट जब टॉप पर जाते हैं, प्रारंभिक स्रोत जहां से सबकी उत्पत्ति हुई है, जहां से सबको स्थिरता प्राप्त होती है और जिनमें सब अंत में घुल जाता है, उस हर उस प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष सजीव निर्जीव आत्मा और पदार्थ का मूल स्रोत है भगवान। यह व्याख्या अंतिम कह सकते हैं कि भगवान की व्याख्या है। अब भगवान का ये एज अ कैरेक्टरिस्टिक के रूप में तो हमने देख लिया कि अच्छा कौन है भगवान, पर कैसे है भगवान वो उसके बाजू वाले पेज में ही हमने बताया है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो है दो तीन चीजें हैं जिसके बारे में बता देते हैं, उनके गुण कैसे हैं। पहले तो तीन शब्द हमने यूज किए इसके लिए, सर्वव्यापक, सर्वज्ञ और सर्वशक्तिमान। भगवान के यह मुख्य तीन गुण है। मतलब कि सर्वव्यापक मतलब कि जो हर जगह उपस्थित है, सर्वज्ञ यानी कि जो सब कुछ जानते हैं, और सर्वशक्तिमान जो कि सर्वशक्तिमान है। फिर तो और तीन शब्द यूज किए हैं जो कि है कर्तु, अकर्तु, अन्यथा कर्तु। मतलब कि भगवान वे वो कर सकते हैं जो हम कर सकते हैं, अकर्तु मतलब वे वो भी कर सकते हैं जो हम नहीं कर सकते, और अन्यथा कर्तु मतलब वे वो सब भी कर सकते हैं जिसका हम सोच भी नहीं सकते। हम सोच भी नहीं सकते कि ऐसा कोई कर्म होता है, वो भी भगवान कर सकते हैं। तो यह भी शास्त्र इसके बारे में भी बताया है। बट और इन सभी गुणों के ऊपर टॉप पर यह होता है कि सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि वो हम सभी जीवन जीवात्माओं के परम हितैषी है। भगवद गीता के 5.29 में यह आता है, सुहृदम सर्वभूतानाम, मतलब कि भगवान को यहाँ पर सुहृद शब्द यूज किया है। मित्र यार दोस्त ऐसा कुछ नहीं यूज किया है, सुहृदम। सुहृद का तात्पर्य यह है कि वह मित्र जो हमेशा अच्छा चाहते हैं आपका, परम मित्र, परम शुभचिंतक, उनसे बड़ा शुभचिंतक आपका कोई हो ही नहीं सकता। वो हमेशा आपका सबसे उचित चाहते हैं।
और भले ही फिर हमारी गलतियां, त्रुटियां, गलत प्रवृत्तियां, हमारे कर्म सब कुछ देखते हैं, बट फिर भी हमारा अल्टीमेट टॉप चाहते हैं। यही उनका स्वभाव है। हमारा सब कुछ बुरा देखने के पश्चात भी वो आ, हमारा अल्टीमेट बेस्ट चाहते हैं। तो और बाकी आगे भगवान के छह और व्याख्याओं के बारे में बताया गया है कि भगवान भगवान को भगवान क्यों कहा जाता है। भग का मतलब होता है ऐश्वर्य और वान का मतलब जो भरपूर है। जैसे कि धनवान, गुणवान, बलवान, इसका मतलब क्या है? धनवान मतलब जिसके पास धन बहुत सारा है, मतलब भरपूर है। बलवान मतलब जिसके पास भरपूर प्रमाण में बल है। गुणवान का मतलब जिसके अंदर गुणों का बहुत ही भंडार है। वैसे ही भगवान मतलब कि जिनमें सारे ऐश्वर्यों का भंडार है समग्र में। ये विष्णु पुराण के छह पॉइंट पांच पॉइंट फोर्टी सेवन, six point five point forty seven के अंदर पराशर मुनि बताते हैं भगवान की व्याख्या। ऐश्वर्य से समग्रस्य वीर्यस्य यशस्य श्रिय ज्ञान वैराग्य यश चैव क्षणाम भग इतिंगना। मतलब कि छह जो उनके ऐश्वर्य है, ताकत, यश यानी कि फेम, संपत्ति, ज्ञान, सुंदरता और त्याग। ये छह गुण ही ऐसे गुण हैं जिससे आप किसी से भी यदि आप अट्रैक्टेड हो ना, आप खुद खुद देखिएगा उनमें से एक, इनमें से एक और दो या फिर ज्यादा ऐसे गुण होंगे जो उनमें होंगे, इसीलिए आप अट्रैक्टेड हो। दुनिया में कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं है जिससे आप अट्रैक्टेड होंगे और उनमें इनमें से छह गुण में से कोई कोई एक या दो गुण या फिर ज्यादा गुण उनमें नहीं होंगे। आप खुद भी कभी भी सोच लोगे ना तो आपको पता चल जाएगा। अधिकतर क्या होता है, लड़के को लड़की पसंद है, लड़की को लड़का पसंद है। लड़कियों को क्या दिखता है लड़कों में? उनमें दिखते हैं या तो ताकत, उनका फेम, उनकी संपत्ति, उनका ज्ञान, उनकी सुंदरता या फिर उनका त्याग। ये छह में से ही कोई ना कोई चीज है जिससे वो इंप्रेस होते हैं। लड़के क्या देखते हैं लड़की में? ताकत तो जनरली नहीं देखते हैं, परंतु वो क्या देखते हैं, उनका, उनकी सुंदरता। अधिकतर मेनली टेंडेंसी ये होती है कि वो सुंदरता देखते हैं, उनके सुशील गुण देखते हैं, ये सब देखते हैं, वो भी इसी के अंदर आ जाता है। तो इन्हीं से आप आ, किसी किसी से इंप्रेस होते हो। अभी आप सोचिए, यदि इन नॉर्मल लोगों में इतना एक एक थोड़ा थोड़ा गुण देखकर आप इतना इंप्रेस हो गए हो, तो जब भगवान आपके सामने आएंगे, जो स्रोत है इन सभी गुणों का, जिनसे ये सारे गुण आते हैं, तो आप कितने इंप्रेस होंगे। आप, आपका हृदय भी रहेगा वहां पर, वहां खड़े भी नहीं रह पाओगे आप। तो इतने वो भगवान सारे गुणों का स्रोत है, इसीलिए भगवान भगवान है। ये कोई रैंडम व्यक्ति नहीं है कि आप आपने आप यहाँ से यहाँ से चले जाएगा और आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप देखोगे या तो आपको जेलसी होगी या तो आप उनसे मोहित हो जाओगे, खत्म। जैसे कि दुर्योधन थे, अब उनके गुण नहीं है तो उनको जेलसी होती है। वो भगवान को देखकर भी वो जेलस होते हैं, वो भगवान को देखकर भी इम्प्रेस, जेलसी क्या है अल्टीमेटली, जेलस इज इंप्रेशन, मतलब वो इम्प्रेस हो गए हैं परंतु वो सहन नहीं कर पा रहे हैं। ये तुम्हारे पास ये सब कैसे हो सकता है, ये तो मेरे पास होना चाहिए। तो जो लोग जेलस है वो बेसिकली वो दुष्ट लोग हैं, और जो लोग अर्जुन के समान हैं, जो भगवान की जो ये सारी है जो ऐश्वर्य, उनको अप्रिशिएट कर पाते हैं और उनकी भक्ति करते हैं, वो अर्जुन के समान है, और जेलस है वो दुर्योधन के समान हो जाते हैं।
जैसे ईश्वर को समझा हमने कि ईश्वर क्या है, ईश्वर कैसे हैं, उसके बाद प्रश्न आता है कि ईश्वर को खुश कैसे करें, उन्हें प्रसन्न कैसे करें।
हम्म हम्म
तो बहुत सारी चीजें होती हैं कि ये करना चाहिए, वो करना चाहिए। वो जो एक्सप्लेनेशन है आपका वो भी बहुत सुंदर है। एक बार वो बताइए कि ईश्वर को प्रसन्न कैसे करें।
जी, भगवद गीता में श्लोक आता है, हम उसी एक एक्चुअली यह सेम श्लोक भगवद गीता और भागवतम दोनों में आता है। भगवद गीता का जिसको पढ़ना है नौ पॉइंट छब्बीस और भागवतम में श्रीमद् भागवत महापुराण में दस पॉइंट इक्यासी पॉइंट चार, उसके अंदर यह श्लोक आता है, पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति तदहम भक्तित्व प्रहतम स्नामी प्रयतात्मनः। और इसी का थोड़ा अल्टरनेट वर्जन है वो भागवतम में आता है। यहाँ पर भगवान क्या कहते हैं, आई थिंक अधिकतर लोग इसको जानते हैं, पर फिर भी इसको जानते हो यदि इसको आप अप्रिशिएट नहीं कर पाते हो, इसका मतलब यह है कि आपको और अधिक ध्यान से और अच्छे से जानने की आवश्यकता है। यह इतना सुंदर श्लोक है, इतना सुंदर श्लोक है कि मैं ऐसे ऐसे व्यक्तियों को जानता हूं कि वो सिर्फ इस एक श्लोक के तात्पर्य को जानकर उन्होंने आ, संसार त्याग दिया। वो सन्यासी हो गए या फिर ब्रह्मचारी बन गए, लाइफ टाइम ब्रह्मचारी बन गए, बाल ब्रह्मचारी, मतलब जो भी जीवन भर ब्रह्मचारी बनना था। हम हम ऐसे लोगों को पर्सनली जानते हैं। ये इस इस श्लोक के तात्पर्य को देखकर उनके आंखों में से आंसू हो गए और उन्होंने छोड़ दिया कि बस अभी खत्म, मैं मेरा पूरा जीवन इन्हीं भगवान को देना चाहता हूँ, मैं किसी और को नहीं देना चाहता हूँ। मैं पर्सनली ऐसे लोगों को जानता हूँ। ये इतना स्ट्रांग है श्लोक। तो यहाँ पर आ, बताया ये जा रहा है कि जो पत्रम पुष्पम फलम तोयम है, ये भगवद गीता में तो भगवान अर्जुन को बता रहे हैं, परंतु भागवतम में जो है वहां पर ये शब्द भगवान कृष्ण के मुख से निकले थे, तब निकले थे जिस समय उन्होंने बचपन के उनके दरिद्र गुरुकुल मित्र दरिद्र गुरुकुल मित्र सुदामा द्वारा दिए गए सूखे चावल ग्रहण किए थे। अपने मित्र के शुद्ध निस्वार्थ प्रेम से लिप्त उन्होंने उन सूखे चावल के हर एक निवाले के बदले एक एक ब्रह्मांड देना शुरू कर दिया। चावल का एक निवाला और एक ब्रह्मांड, यहाँ पर एक बीघा जमीन की बात नहीं हो रही है। आप सोचो, आप <laughs> आसपास किसी को बोलो कि भाई ये एक बीघा जम, जमीन दे दोगे, आपके घर के वाले को किसी को बोलो, अपने भाई को बोलो, अपने चाचा को बोलो, पापा को बोलो, पापा ये एक बीघा जमीन दे दोगे? बोले हाँ दे दूंगा। कितना पैसा? अरे बोले ये लो मुट्ठी चावल। <laughs> वो देंगे क्या? नहीं देंगे। भगवान को देखो, एक बीघा जमीन नहीं, एक एकड़ नहीं, एक गांव नहीं, एक राज्य नहीं, एक देश नहीं, एक खंड नहीं, एक पृथ्वी नहीं, पूरा ब्रह्मांड दे रहे हैं, वो भी बिना मांगे। सुदामा को सिर्फ एक ऐसे एक एक चावल ऐसे लेते हुए, एक बार एक ऐसे चावल खाए उन्होंने और वहां पर पूरा ब्रह्मांड भगवान ने दे दिया। एक एक खाते हुए एक एक ब्रह्मांड दे रहे। यहां तक कि स्वयं मां लक्ष्मी ने लक्ष्मी को उन्हें रोकना पड़ा, तब जाकर वे रुके, नहीं तो केवल मुट्ठी भर चावल के लिए अपने मित्र को वो सारी सृष्टि दे देते। भगवान को खुद को पता भी नहीं है कि वो ऐसे ऐसे करते करते पूरे ब्रह्मांड दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं। उनके संतोष उनको इतना हो रहा है कि इतना प्रेम मेरे भाई, मेरे मित्र और भाभी का, इतना प्रेम, इतने प्रेम से तांदुल दे रहे हैं मुझे, इतने प्रेम से यह सूखे चावल दे रहे हैं, इतने स्वादिष्ट लग रहे हैं कि ये ये इतने सारे हजारों भोग जो मुझे लगते हैं उनमें इतना स्वाद है ही नहीं, उसका उसका करोड़ों भाग भी इस चावल का करोड़वा भाग भी उन सारे इन भोगों में नहीं है जितना इसमें है। तो उन्होंने सिर्फ एक मुट्ठी मुट्ठी से लेकर वो सारे इतने सारे ब्रह्मांड दे रहे थे। फिर माता लक्ष्मी ने उनके रोका, अरे स्वामी रुको रुको, हमें भी खिलाओ, आप खाओगे तो ये पूरा सारा चला जाएगा, फिर हम क्या करेंगे। माता लक्ष्मी चंचल है ना, उनको तो थोड़ा आजकल की पत्नी हो जैसा ही है माता लक्ष्मी का, सब सबको चाहिए कि भाई आ, आ, क्या बोलते हैं, पति कैसा भी रहे हमको चाहिए हमें अच्छे कंफर्ट में रखो, जो कि जरूरी है, क्योंकि हमेशा घर की लक्ष्मी को आपको हमेशा ज्यादा कंफर्ट में रखना चाहिए, तभी माता लक्ष्मी भी खुश होती है। या ज्योतिष में भी, ज्योतिष शास्त्र में भी बताया जाता है कि घर में घर की स्त्रियां हो ना, उनको हमेशा ज्यादा कंफर्ट में आपको रहना चाहिए। पुरुष के तौर पर आप डिस्कम्फर्ट में रह लो चलेगा, परंतु स्त्रियों को हमेशा रखना चाहिए। हालांकि पहले यह डिमांड नहीं होता था, आजकल यह डिमांड होता है। तो आ, ये इसके भी बहुत लोग कहते हैं कि आ, प्रभु क्या करे क्या करे। हमको यही बोलते हैं कि भले वो आ, मतलब आपको पता नहीं है, पर आपको यह जानना चाहिए कि एक पुरुष के तौर पर यह आपका कर्तव्य है कि आप अपने आ, अपनी घर की स्त्रियों को आप उनको अटमोस्ट कंफर्ट दो, यह आपका कर्तव्य होता है। तो आपको ऐसे नहीं जानना चाहिए कि अरे ये ऐसा है, क्योंकि आपको पुरुष शरीर पुरुष शरीर कठिन होता है। बाय बाय आप बायोलॉजिकली देखो तो पुरुष के शरीर की जो स्किन की थिकनेस है ना, वो वुमन से फोर्टी परसेंट ज़्यादा थिक है, फोर्टी या फोर्टी फाइव परसेंट कुछ ज़्यादा थिक होती है। वैसे ही उनके पुरुष की अपर बॉडी की स्ट्रेंथ वुमन से काफ़ी ज़्यादा होती है, और बाय डिफॉल्ट टेस्टोस्टेरोन मेन के शरीर में बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए उनका मसल बहुत ज़्यादा बिल्ड होता है। आप जिम में जाओगे तो अधिकतर पुरुष का बहुत जल्दी बिल्ड हो, स्त्रियां कितना भी कर ले उतना जल्दी बिल्ड नहीं होता है, क्योंकि उनके अंदर टेस्टोस्टेरोन है ही नहीं, जो कि ग्रोथ हार्मोन है। तो यह शरीर हमको भगवान ने दिया ही इसीलिए है क्योंकि हम औरों को, जो लोगों को, जो लोग निर्बल है, जो लोग लोगों के अंदर यह शरीर, जो लोगों को यह शरीर नहीं मिला है, उनकी आप सेवा कर पाओ। स्त्रियों को, बूढ़ों को, बच्चों को, गायों को, ब्राह्मणों को, संतों को, इन सब सभी की सेवा के लिए ही हमको यह शरीर मिला है, जो हमको करना चाहिए। बैक टू द टॉपिक, तो यहाँ अब देखिए, सुदामा ने एक मुट्ठी चावल से भगवान को प्रसन्न कर दिया था। इतना सरल है भगवान को प्रसन्न करना। कैसे? वो चावल नहीं था जिसके कारण भगवान प्रसन्न हुए थे, वो क्या था? वो वो जो सुदामा का जो निस्वार्थ प्रेम था। The main point here is निस्वार्थ। उनको कोई स्वार्थ नहीं था। हम भगवान के पास जाते हैं, हजार चीजें मांग ले, भगवान ये दे दीजिए, वो दे दीजिए, वो वाली लड़की मेरे को दिला दीजिए, वो बोले मेरे को वो लड़का दिला दीजिए, मेरी वो ज़मीन वो हड़प लिया है मुझे वो ज़मीन वापस दिला दीजिए, वो वाली जॉब मुझे नहीं मिल रही है, कल इंटरव्यू के लिए जा रहा हूँ, मेरा वो जॉब दिला दीजिए। ये सारे स्वार्थ वाली भक्ति करते हैं। सुदामा ने क्या किया, मैं जा, वो तो मना कर रहे थे, उनकी पत्नी ने बोला था कि अरे जाओ, तुम्हारे मित्र है वो द्वारकाधीश है, पर जाओ वो देंगे कुछ ना कुछ तो देंगे, दो तीन सोना मोहर दे देंगे फिर भी हमारा कुछ चल जाएगा, कुछ एक लेट्स से कुछ महीना तो चल ही जाएगा, और दो तीन तो नहीं देंगे, देंगे तो ज्यादा ही देंगे आपको, तो इतना तो सोना मोहर देंगे ही, तो आपका कम से कम कुछ साल तो चले जाएंगे, अब जाओ। सुदामा का मन नहीं था, परंतु उनको भेजा गया फिर कि आप जाओ, जाकर मांगो। फिर उन्होंने मांगा नहीं, फिर भी उनका निस्वार्थ देखो कि मैं इतने समय के बाद मैंने अब तक मेरे आ, मेरे मित्र को याद नहीं किया, मैं उसको मिलने नहीं गया और अब जा रहा हूँ तो भी मांगने जाऊं, मतलब थू है मेरे पर। तो फिर वो अंत तक वो मांग नहीं पाते हैं, उनको मांगने की इच्छा नहीं होती है, वो निस्वार्थ ही है। अपने अपने निस्वार्थ स्वभाव से विरुद्ध स्वार्थी बनना उनके स्वभाव में नहीं है। तो यह निस्वार्थ जो प्रेम है, वो प्रेम से जो दिया है वही सारा कमाल करता है यहाँ पर। तो वो प्रेम भरे शुद्ध हृदय से दी जाने वाली हर व्यक्ति, हर वस्तु को स्वीकार करते हैं। यदि आपके पास एक फल भी है तो उसे चढ़ाए, यदि फल भी नहीं है तो एक फूल चढ़ाए, यदि फूलों की भी ऋतु नहीं है तो एक पत्ता चढ़ाए, और लेट्स से कि पत्ता भी नहीं है आपके पास तो हथेली में थोड़ा पानी लेकर सिर्फ ऐसे ही चढ़ा दीजिए कि भगवान मेरे पास कुछ नहीं है, ये मैं थोड़ा पानी आपको ऑफर कर रहा हूं। क्योंकि भक्त का प्रेम ही है जो भगवान को प्रसन्न करता है, न कि भेंट का मूल्य। अरे भगवान क्या ही है सब, हम क्या ही देने वाले हैं। जैसे कि हम गंगा में जाते हैं, अभी हम वेस्ट बंगाल में हैं, हमारे यहाँ से बहुत ही नज़दीक है गंगा, वैसे यहाँ से तो वॉकिंग डिस्टेंस पर जलंगी है क्योंकि गंगा का एक पार्ट है, और थोड़ा आगे जाएंगे तो दो तीन चार किलोमीटर के अंदर गंगा आ जाती है। तो हम रेगुलरली जाते हैं। तो जब हम जाते हैं तो करते क्या है, गंगा में जाकर पहले दंडवत प्रणाम करते हैं, बाहर से अंदर एंटर होते हैं, आचमन करते हैं, और फिर पहले गंगा माता से पानी लेते हैं लेते हैं गंगा माता को देते हैं। तो हमने कुछ दिया है क्या? हमने कुछ नहीं दिया है। सच में देखे तो भगवान मतलब गंगा माता को हमने गंगा माता से लिया पानी, गंगा माता को वापस दिया। तो यहाँ पर दे जो देने की वस्त जो चीज है वो गंगा माता ही देती है, हम देते हो गंगा माता को ही है। परंतु यहाँ पर डिफरेंस कहाँ आता है कि हमने चूज किया कि हम लेंगे और माता को देंगे। और लोगों में हमारे में फर्क क्या है कि हमने हमारा भाव, देने का भाव, और जबकि और क्या करते हैं वो लेते जाते हैं, लेते जाते हैं, पानी भरो, बॉटल भरो, बेचो, गंगा जल गंगा जल, सौ रुपया सौ रुपया, <laughs> ऐसे ही वो बेचते हैं। तो यह भाव में डिफरेंस होता है कि हम भगवान से ही लेते हैं और भगवान को ही वापस देते हैं। जैसे कि माता एक पिता होते हैं, जब मिठाई ले, मिठाई लेकर आते हैं अपने बच्चों को, तो दो तीन बच्चे हैं, वैसे दो बच्चे हैं लेट्स से, अब एक बच्चे को दिया तो बच्चा बोले अरे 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 वाह पिताजी मिठाई लाए मिठाई लाए, और जाकर खाकर बैठने लगा, कोने में जाकर खाने लगा। और एक दूसरा बच्चा है वो वो खुश हो गया, अरे पिताजी आ गए पिताजी आ गए। पिता बोले ये लो बेटा मिठाई, और वो बेटा आया और पहले मिठाई लिया और पापा के जा, पास जाकर फिर उनके मुंह में रख दिया, बोले, पापा लीजिए लीजिए आप खाइए फिर मैं खा। तो पापा बोले अरे अरे खाओ खाओ तुम खाओ तुम्हारे लिए, नहीं आप खाइए ना खाइए। तो जब पापा खाते हैं तो पापा ने ही दिया है पर उसने वापस दिया थोड़ा, तो पापा को आनंद कितना होता है। आप सोचो कि जब फिर वो पिता हमेशा लाना चाहेंगे कि मैं मेरे बेटे के लिए बार बार लाऊं बार बार लाऊं, क्योंकि वो भाव है जो मैटर करता है यहाँ पर, वो चीज नहीं है जो मैटर करती है, वो वैसे भी पिता ने दी है, वो नहीं लाते तो क्या ही आप देने वाले। सेम वे में हमारा काम यही है, हमें जितना भी चीजें मिला है ना वो सारा का सारा भगवान ने ही दिया है। फर्क क्या होता है कि और लोग भोग कर लेते हैं और अपना अपना कर कर फिर सो जाते हैं, तो कोई कोई थैंकफुलनेस नहीं है, कोई ग्रेट ग्रेट ग्रेटिट्यूड नहीं है। हमारा बस यही है, भगवान इतना ही चाहते कि you just be great grateful. वो चाहते ही मतलब वो कहते भी नहीं कि आप हो या ऐसा कुछ, पर यदि आप होंगे, क्योंकि ये आपका कर्तव्य बनता है, तो यदि आप होंगे तो भगवान बहुत ही इजीली, बहुत ही सरलता से प्रसन्न हो जाएंगे। तो ऑल that भगवान को जो चाहिए है वो ये है कि आप अपना भाव भगवान के प्रति दिखाएं, अपना आपका ग्रेटफुलनेस दिखाएं और भगवान को अपने परिवार के सदस्य माने। यही आप उनको चाहिए होता है और इतना सरल होता है, बस कुछ नहीं, सुबह सुबह उठो ना, इतना भी कर लो ना, आपको फूल भी नहीं चढ़ाना है, कुछ नहीं चढ़ाना है, थोड़ा पानी लेकर भगवान को दिख, ऐसे दिखाकर बोलेंगे भगवान कुछ नहीं है, इतना भी ले लो, तो इतना भी दे दोगे ना, यदि प्रतिदिन इतना भी किया ना कंसिस्टेंटली, फिर भी आपका प्रेम भगवान के प्रति जाग जाएगा समय के साथ, और फिर आपके जो हृदय में जो भी मैल है और ये सब है वो धीरे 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 निकलता जाएगा। और जो संस्कार के प्रति जितना आपका यह मोह है जिसके कारण आपके जीवन में दुख आ रहे हैं, वो भी सारा चला जाएगा। सो इतना इजी है भगवान को प्रसन्न करना।
बहुत ही सुंदर प्रतीक जी, बहुत ही निश्चल मन चाहिए बस। इसी तरीके से आ, कहा जाता है कि जब जब पृथ्वी पे कोई आ, पाप बढ़ जाता है तो ईश्वर जन्म लेते हैं, ईश्वर अवतार लेते हैं। उसमें है महाभारत में, गीता में है, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति Bharat अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्।
जी जी सृजाम्यहम्। जी हाँ।
तो ईश्वर के अवतार को लेके भी कितने प्रश्न हैं। कोई कहते हैं कि दस अवतार हैं, कोई इसी में लिखा है चौबीस अवतार हैं।
हम्म
तो इतनी भिन्नता अवतारों में, तो कितने अवतार हैं ईश्वर के?
हम्म जी, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न किया है आपने। आ, वैसे जिसने जिन लोगों ने हमारे आ, पुस्तक पढ़ा है, ये इसी चैप्टर में, परमात्मा चैप्टर में इसके बारे में हमने और डिटेल में बताया है। आपने जैसे बताया, लोगों का प्रश्न यही होता है कि अवतार कितने हैं। कुछ कुछ लोग कहते हैं दस अवतार है, नहीं। चौबीस है, गलत। सौ है, निकट भी नहीं। हजार है, नो। कितने अवतार हैं? अनलिमिटेड अवतार हैं, उनके अवतार की कोई संख्या ही नहीं है। परंतु हमें जितने ज्ञात है उसके अनुसार यदि समझने का प्रयास करें तो अवतार से पहले अवतार के प्रकार के बारे में बात कर, कर सकते हैं। जैसे कि छह प्रकार के अवतार होते हैं जो शास्त्रों में बताए हैं। एक होता है पुरुष अवतार, दूसरा लीला अवतार, तीसरा गुणावतार, चौथा मनवंतर अवतार, पांचवा युगावतार, छठा शक्तावेश अवतार। शक्ति आवेश अवतार, जो कि भगवान शक्ति शक्ति के रूप में एक मानव के अंदर प्रवेश कर कर उस, उसको एज अ भगवान अपने प्रतिनिधि के रूप में अवतार लेकर आते हैं, वो शक्तावेश अवतार कहते हैं। सबसे पहले पुरुष अवतार। पुरुष अवतार तीन होते हैं, कारणोदकशायी विष्णु, गर्भोदकशायी विष्णु और क्षीरोदकशायी विष्णु। जो लोगों ने हमारा बॉस पुस्तक में जो ब्रह्मांड का मूल ज्ञान पढ़ा होगा, उन लोगों को इसके बारे में पता होगा कि हमारे ब्रह्मांड की संरचना क्या है। तो विष्णु भगवान के तीन जो मुख्य प्रकार हैं वो इस यह है कारणोदकशायी विष्णु, जो कि सारे ब्रह्मांड जिस कारण सागर में फ्लोट कर रहे हैं वो कारण उस कारण सागर में भगवान कारणोदकशायी विष्णु वहां पर वो फ्लोट करते हैं, वहीं पर वो योग निंद्रा में सोए हुए हैं। वैसे गर्भोदकशायी विष्णु है, वो पर्टिकुलर जो एक एक ब्रह्मांड है उसके अंदर जो सागर है उसको हम उस गर्भ को हिरण्य गर्भ कहते हैं, और वो जो समुद्र है उसको गर्भोदकशायी समुद्र कहते हैं, और उसके अंदर सोए हुए जो लेटे हुए जो भगवान विष्णु है वो गर्भोदकशायी विष्णु है, और इन्हीं के नाभि से ब्रह्मा जी का ब्रह्मा जी की उत्पन्नी उत्पत्ति होती है। क्षीरोदक्षाई और कारणोदकशायी विष्णु के नाभि से नहीं होता है, गर्भोदकशायी विष्णु के नाभि से होता है। वैसे ही तीसरे हैं क्षीरोदकशायी विष्णु, जो कि भूमंडल के ऊपर क्षीर सागर है, दुग्ध सागर, उसके ऊपर क्षीरोदकशायी विष्णु है। ये वही विष्णु है जिन जिनके पास जो सारे यह भगवान के पास जितने देवी देवता और जो ब्रह्मा जी जो सब जाते हैं याचना के लिए, वो यही विष्णु है, क्षीरोदकशायी विष्णु। तो यह हुए पुरुष अवतार। उसके बाद आते हैं लीला अवतार। तो लीला अवतार वैसे अनंत है, परंतु इस हमारे अभी के शास्त्रों के हिसाब से गिने तो जो 24-25 है उनका पूरा लिस्ट हमने इसके अंदर पुस्तक के अंदर चौ चौंतीसवें पेज नंबर पर दिया है। यह वो अवतार है लीला अवतार जो लीला दिखाने के लिए आते हैं, उनका पर मुख्य पर्पस है लीला दिखाना। जैसे कि सनत कुमार, नारद, नारद भी भगवान का अवतार है, लोगों को पता नहीं है। वराह अवतार, मत्स्य अवतार, यज्ञ अवतार, नर नारायण अवतार, कर्दमी कपिल, दत्तात्रेय, हयशीर्ष, हंस, ध्रुवप्रिय, पृश्निगर्भ, ऋषभ, पृथु, नरसिंह, कुर्मा, धन्वंतरी, मोहिनी, वामन, भार्गव, राघवेंद्र, व्यास, प्रलंबरी बलराम, कृष्ण, बुद्ध और कल्कि। यह 25 मुख्य इस महायुग के जो अवतार है इस मनवंतर के, यह है। फिर उसके बाद गुणावतार आते हैं, जो कि गुणों के हिसाब से भगवान अपने तीन जो तीन अवतार लेते हैं हर भौतिक ब्रह्मांड में, वो है रजोगुण, सतोगुण, तमोगुण के अनुसार। रजोगुण में सृजन के लिए ब्रह्मा जी बनकर आते हैं, सतोगुण में संचालन के लिए भगवान विष्णु का अवतार लेकर आते हैं, और तमोगुण में विनाश के लिए शिव जी का अवतार लेकर आते हैं। यह त्रण गुणावतार कहे जाते हैं। उसके बाद मनवंतर अवतार आते हैं कि प्रत्येक मनवंतर के अंदर चौदह मनु के शासनकाल में एक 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 अलग अलग उनके अवतार होते हैं। हमारा अभी के जो मनवंतर है चौदह, उसके हैं यज्ञ, विभु, सत्यसेन, हरि, वैकुंठ, अजित, वामन, सार्वभौम, ऋषभ, विश्वक्सेन, धर्मसेतु, सुदाम, योगेश्वर और बृहद भानु। इनका पूरा लिस्ट है, हमने इसके अंदर इसी पुस्तक में बताया है। और जिनको यह प्रश्न है कि ये सब कहाँ से लिखा है, इसी पुस्तक के अंदर हमने सारे रेफरेंसेस दिए हुए हैं कि कौन से श्लोक से है, कौन से शास्त्र से है, आपको मिल जाएगा। वैसे ही युग अवतार है, हर युग में अलग अलग रंग से आते हैं, जैसे कि भगवान कृष्ण काले रंग में आते हैं, भगवान फिर इस बार गौरांग महाप्रभु जो आए हैं वो येलो गोल्डन ह्यू में आए हैं। वैसे ही शुरुआत में आते हैं तो सफ़ेद में भी आते हैं। वैसे ही काफ़ी बार भगवान श्री राम के रूप में काफ़ी बार हरे रंग में आते हैं, काफ़ी बार वो भी नीले रंग में आते हैं, वो डिपेंड करता है। तो वो युग अवतार होते हैं, प्रत्येक युग में एक युग अवतार के नाम से आते हैं। वैसे ही शक्त्यावेश अवतार है। शक्त्यावेश अवतार वो है कि वो जीव के अंदर भगवान अपनी शक्ति के रूप में प्रवेश कर कर वो होते हैं। जो हमने आगे पढ़े चौबीस पच्चीस, उसमें से कुछ भी इसमें है। जैसे कि चार कुमार है, वो ज्ञानावेश अवतार है। नारद जी है, वो भक्त्यावेश अवतार। ब्रह्मा जी है, वो सृष्टि शक्ति अवतार है। ये शक्ति रूप है। शक्ति रूप का भी पूरा लिस्ट है, वो हमने यहाँ पर दिया हुआ है कि किसके अंदर किस शक्ति के रूप में उनके अंदर आए हैं। अनंत शेष है, वो भूधारण शक्ति, भगवान की जो भूधारण शक्ति है वो शेष नाग के अंदर दी है, तो वो भी भगवान का शक्त्यावेश अवतार हुआ। वैसे ही अनंत शेष भूधारण शक्ति और शेष नाग जो वैकुंठ में है वो स्व सेवा शक्ति। फिर कपिल और ऋषभ ऋषभ मुनि है, उनका भगवत आवेश है, जिनका दिव्य अवशोषण की शक्ति है। वैसे ही पृथु पृथु महाराज की पालन शक्ति, वेद व्यास की ज्ञानावेश शक्ति और परशुराम जी की धूल दमन शक्ति, यानी कि दुष्टों का नाम नाश करने की शक्ति, इस रूप में भगवान यहाँ पर आए हैं। तो फाइनली इसका जो कंक्लूजन है वो हमने इसी इसी पेज के अंत में दिया है कि भगवान के <clears throat> अब आप बताइए कि निष्कर्ष क्या निकाला आपने, भगवान के कितने अवतार। तो निष्कर्ष यह होता है जो श्रीमद् भागवतम के 1.3.26 के अनुसार है कि जैसे समुद्र की लहरों की कोई सीमा नहीं होती है, वैसे ही भगवान के अवतारों की कोई सीमा नहीं होती है, अर्थात कि वह अनंत है। अभी तो ये तो हमने कुछ ही की बात की है, एक्चुअली हमने यहाँ नीचे बताया है कि हमने यह जो छह मुख्य मुख्य दिखाए प्रकार, हमने अभी अंश अवतार, अंशांश अवतार, आवेश अवतार, कला अवतार, पूर्णावतार, परिपूर्णतम अवतार, इन सभी की तो बात भी नहीं की है। यह सब बात करने जाएंगे तो और भी पूरा लिस्ट बढ़ेगा, बट कंक्लूजन ये है कि भगवान के अनंतो अवतार है। So I think this should answer your question. जी,
तो आखिरी प्रश्न जो मैं पूछना चाहती हूँ, आपका एक कोई प्रोजेक्ट अभी आया है जिसके बारे में सुनने को मिला है, प्रोजेक्ट गोल्डन बर्ड, उसके बारे में बताइए प्रतीक जी कि क्या है वो।
वैसे प्रोजेक्ट गोल्डन बर्ड, जिसको हम सरल हिंदी में बताए तो प्रोजेक्ट सोने की चिड़िया इसको कह सकते हैं हम। सोने की चिड़िया नाम हमने इस प्रोजेक्ट का इसलिए रखा है क्योंकि Bharat को पहले सोने की चिड़िया कहा जाता था। उसको क्यों सोने की चिड़िया कहा जाता था और वो कैसा था वह देश, उस हमारे इस करंट Bharat को वापस वो सोने की चिड़िया बनाना, वो पूरा प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट गोल्डन बर्ड। और उस सोने की चिड़िया जो कि हमारा एकदम समृद्ध Bharat था, जिसके ऊपर पूरे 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 विश्व की नजर हमेशा हमारे Bharat पर रहती थी और हमारे यहाँ से सब लूट लूट कर अपने देशों को समृद्ध बनाया, अपने देशों में सब कुछ स्थापित किया। हमारे Bharat को पुनः उस स्तर पर लाना, इस प्रोजेक्ट को हमने प्रोजेक्ट गोल्डन बर्ड नाम दिया है, जिसका प्रथम स्टेप यही है कि हम पूरे Bharat में गुरुकुल बनाएंगे, वापस गुरुकुल की स्थापना करेंगे, क्योंकि जो वो समृद्धि थी वो गुरुकुल से ही थी, गुरुकुल ही उसका प्रणेता था और गुरुकुल के नाश से ही उसका अंत हुआ है। तो यदि उसको पुनः स्थापित करना है तो पुनः हमें Bharat में गुरुकुल प्रणाली को स्थापित करना होगा, और जिसके ऊपर हम प्रयास कर रहे हैं। और इसी के अंतर्गत हमने वृंदावन में कृष्ण बलराम के समक्ष यह हमने प्रण लिया था कि हम हमारे जीवन में एक लाख आठ हजार गुरुकुल बनाएंगे, और जिसमें से अभी सोलह बने हुए हैं।
और भी बन रहे हैं, लगभग अगले साल तक छः छः या चार या छः तब तक हो जाएंगे। और और अभी हम एक नया आचार्य गुरुकुल के लिए भी हम सबसे अभी जो मेहनत कर रहे हैं उसी के लिए कर रहे हैं। तो यह प्रोजेक्ट चल रहा है। This is basically our project. और इसके लिए फिर आप सभी भारतीयों की, आप सभी की हमें सनातनियों की बहुत बहुत सहायता की आवश्यकता होगी। जैसे जैसे आवश्यकता होगी हम बताएंगे, अभी तो हम कर रहे हैं, लेट्स सी, जैसे ही आवश्यकता होगी हम अनाउंस करेंगे और आप सब मिलकर फिर आप सभी का यदि सहाय रहा, आप सभी का साथ रहा, तो हम अवश्य यह Bharat को पुनः सोने की चिड़िया बनाकर ही रहेंगे। उसके बिना हम इस, इस जीवन का त्याग नहीं करेंगे। और यदि किसी कारण हो गया तो भगवान के पास नहीं जाएंगे, वापस आएंगे, यहीं पर यह गोल्डन बर्ड बनाकर फिर भगवान के पास जाएंगे, वरना नहीं जाएंगे।
प्रभु जी हम अभी छात्र हैं, हम पंद्रह साल के हैं।
जी।
तो प्रभु जी मुझे ये पूछना था कि अभी हम शास्त्र जैसे कोई शास्त्र हम पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए हमें हम समय नहीं निकाल पाते हैं। तो प्रभु जी इसका क्या उपाय हो सकता है, आप बताएं।
हम्म। देखिए, समय तो इनफ है हर किसी के पास, कोई ऐसा नहीं है जिसके पास समय इनफ नहीं है। मैंने यदि आठ साल पहले मेरी कॉलेज शुरू हुई थी तब से हमने शुरू किया था, कॉलेज भी पढ़ते थे, घर में भी सेवा करते थे और शास्त्र भी पढ़ते थे, और हमने पूरा शास्त्र पढ़कर डॉक्यूमेंट्स बनाकर फिर हमने आपके सामने यह पूरा पुस्तक भी ला दिया। तो यदि हम कर सकते थे तो आप कर ही सकते हैं, ठीक है, हर कोई कर सकता है। बात यह है कि आपको जो टाइम वेस्ट कर रहे हो ना, वो वेस्ट करना बंद कर देना। आपको जो कर रहे हो वो नहीं छोड़ना है। आपकी पढ़ाई वैसे के वैसे करो, सेम नथिंग चेंज चेंजिंग, जो पढ़ाई का समय है वो रखो। पर जैसे कि फोन में स्क्रोलिंग करते हो, इंस्टाग्राम में टाइम वेस्ट करते हो, गेम्स खेलते हो, पबजी खेलते हो, या फिर ये जो नॉनसेंस क्रियाओं में जो आप इतना समय बिगाड़ते हो ना, वो पूरा का पूरा उठाओ और लगाओ इसके अंदर। आप पढ़ पाओगे, गारंटीड पढ़ पाओगे। आपके पास इनफ समय है दुनिया में। आप सोचो, मोदी जी के पास है योगा करने का समय, इलॉन मस्क के पास ट्विटर पर रैंडम लोगों को जवाब देने का समय है, और आप बोल रहे हो कि आपके पास शास्त्र के शास्त्र पढ़ने का समय नहीं है। It is impossible. आपको टाइम मैनेज करना आना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि आप अपना कहाँ पर समय बिगाड़ रहे हो, वो सारा बात करो। पहले तो एक दो दिन आप सिर्फ अपने आप को ऑब्जर्व करो कि मुझे दे, मैं लिखना शुरू करो, मैंने आज यहाँ से यहाँ तक ये किया, कुछ भी करो उससे पहले लिखो ये इतना बजा और मैं अब शुरू कर रहा हूँ स्क्रोलिंग, और जब भी रखो ना तब लिखो इतना हुआ। एंड ऐसे आप एक दो दिन का अपना पूरा लिखो, फिर देखो आपने कितना समय बर्बाद किया। आपको पता चल जाएगा कि आप लगभग लगभग दिन का तीन चार घंटे तो ऐसे ही बर्बाद कर देते हो, टीवी देखने में, ये वो ये वो, पबजी वबजी खेलने में, कुछ भी गेम्स खेलने में, वीडियो देखने में, रैंडम वीडियोस अननॉनसेंसिकली देखने में, सब में आप बर्बाद कर देते हो। वो सारा समय वहां से शिफ्ट करो, रखो यहाँ पर, शास्त्र पढ़ना शुरू करो। और बेस्ट है बेसिक से शुरू करो, यदि आपके पास पुस्तक है बेसिक्स ऑफ सनातन संस्कृति, उससे शुरू करो। यदि यह नहीं है तो आप ले पाएंगे, यदि यह भी नहीं ले पाते हैं, आपको लगता है कि आपके पास लक्ष्मी नहीं है, तो रुक जाए कुछ समय, बहुत जल्दी ही हम इसका वीडियो में एक यूट्यूब सीरीज शुरू करने वाले हैं, जिसमें आप सभी को हम फ्री में यह पुस्तक का ज्ञान दे देंगे वीडियो सीरीज में, ठीक है, एक एक करके। तो आपको यह ज्ञान ऐसा नहीं होगा कि मेरे पास पैसा नहीं है तो मुझे ज्ञान नहीं मिला, वो ज्ञान मिल जाएगा। पर हाँ, आपके पास यदि लक्ष्मी है और आप ले पाओगे या फिर आपको पुस्तक से ही पढ़ना है तो आप यह पुस्तक ले सकते हैं। और जिनको लेना है, I would suggest एक एक पुस्तक मत लीजिए। हमने आ, हमारा क्या है, हम पुस्तक तो थोड़ा कम में दे सकते हैं, परंतु डिलीवरी और ये सब में ज़्यादा लगता है, इसलिए हमने एक पूरा पैकेज बनाया है तीनों पुस्तक का। हमारे veducation वेबसाइट पर आप जाएंगे तो वहाँ पर एप्लीकेशन या वेबसाइट में आपको मिल जाएगा, पूरा पैकेज है, फाइव इन वन पैकेज है, वो पूरा पैकेज ले लीजिए। आपको तीनों पुस्तक बहुत ही कम दाम में मिल जाएगी, रादर देन एक एक लेने जाओगे तो बहुत ज़्यादा महंगा हो जाए। तो आपका यही, मुझे ये, मेरा यह सुझाव है, वरना यदि आपको जो एक लेना है आप एक ले ही सकते हो। तो answer to your question is, आपका जो टाइम वेस्ट होता है कैलकुलेट करो, निकालो, उसको शिफ्ट करो शास्त्र पठन में। जो कुछ भी है पढ़ो, बुक भी नहीं लेना है, वीडियो का भी वेट नहीं करना है, कुछ नहीं करना है। हमने पूरी लाइब्रेरी फी बनाई है। जिन लोगों को नहीं पता है, प्ले स्टोर पर जाकर veducation ऐप डाउनलोड कीजिए, उसके ऊपर हमने सारे के सारे शास्त्र फ्री में रखे हैं। उठाओ रामचरितमानस, उठाओ भगवत गीता, उठाओ रामायण, कुछ भी महाभारत उठाओ, डेली पढ़ना शुरू करो। फ्री में दिया है ना, आपको कहाँ रुपया भी देना है, फ्री में दिया है, पढ़ो, बहाने मत बनाओ मेरे पास समय नहीं है या फिर मेरे पास शास्त्र नहीं है। सब कुछ है, आप सीरियस नहीं हो, that is the problem. आपकी प्रायोरिटी नहीं है। जब आपकी प्रायोरिटी होती है ना तो सब कुछ साइड में रख के लोग बोलते हैं ना कि चलना क्रिकेट खेलते हैं, तब वो उसको मना कर कर भी आप रामायण पढ़ने बैठोगे, तब आप कह पाओगे कि आपकी प्रायोरिटी है। हालांकि यंग हो तो हम हम रेकमेंड ये भी करेंगे कि खेल कूद में भी आप आ, समय दो, ज़रूरी है, यंग लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है कि खेल कूद में भी आपको समय देना चाहिए। बट इंडोर गेम्स में समय मत दो, गेम्स वेम्स और इन सब में, और टीवी देखने में, वीडियो देखने में, रील्स देखने में समय बर्बाद मत करो। या तो खेलने जाओ, खेलने के बाद तुरंत आकर फिर नहा धोकर अच्छे से शास्त्र लेकर बैठ जाओ, कम से कम दिन का आप एक घंटा तो निकाल ही सकते, यह फिर आप शास्त्र पढ़ना शुरू कर सकते हो। हमें आशा है आपको इसका जवाब मिल गया होगा।
हाँ गुरुदेव प्रणाम।
प्रणाम प्रणाम।
गुरुदेव मेरा प्रश्न ये है कि जैसे कि देवी भागवत पुराण हो गया और वरुण पुराण हो गया, जैसे जितने भी पुराण है उसमें एक एक देवता अपने आप को बताते हैं कि मुझसे ब्रह्मा उत्पन्न हुए, मुझसे शिव उत्पन्न हुए, मुझसे देवी उत्पन्न उत्पन्न हुए।
हम्म हम्म हम्म
तो इससे मुझे थोड़ा सा अलग लगता है देखने पढ़ने में। तो इसका कृपया आप अ, उत्तर बताइए आप गुरुदेव।
हम्म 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 जी, हम बताते हैं। यदि आपने यह आ, हमारा यह बॉस पुस्तक पढ़ा है, जिन लोगों ने पढ़ा है, आपने नहीं पढ़ा होगा वरना आपको जवाब पता होता। बॉस पुस्तक का यदि आप आ, शास्त्रों का मूल ज्ञान पुस्तक आ, वो चैप्टर पढ़ेंगे, उसके अंदर पेज नंबर 209, 209 में हमने यह इसके बारे में बताया कि पुराणों में दो प्रकार के भेद हैं। इन दो भेद को व्यासदेव जी ने इसके बारे में बताया है कि इन दो भेदों को कहते हैं, एक है कल्प भेद और एक है इष्ट भेद। यानी कि कल्प भेद ये है कि जिसके अंदर एक लीला अलग अलग पुराण में अलग अलग रूप से बताई गई है। मतलब कि आप आ, इस इस भागवतम में पढ़ोगे तो आपको वही भगवान कृष्ण की लीला में थोड़ा डिफरेंस दिखेगा। आप किसी और पुराण में पढ़ोगे तो थोड़ा डिफरेंस, ज्यादा नहीं, थोड़ा डिफरेंस मिलेगा कहीं कहीं पर। कंस कंस ही होगा, परंतु कंस को यहाँ पर उठाकर पटक कर मारा है, वहां पर उसको वहां पर मारा है। वैसे ही थोड़ा थोड़ा डिफरेंस यहाँ पर मिलेगा। कहीं पर दो माताएं बताई, कहीं पर तीन माताएं बताई है, कहीं पर इस दिन पर यह किया था, कहीं पर इस दिन पर यह किया था। तो यह जो भेद होता है इसको लीला भेद, इन लीला भेदों को कल्प भेद कहते हैं, जो कि अलग अलग कल्प में होने के कारण आ, सेम लीला अलग अलग कल्प में होती है तो थोड़ा डिफरेंट होता है। तो इस पुराण में इस कल्प से लिखा है, इस पुराण में इस कल्प से लिखा है, और अधिकतर सभी पुराण के कहीं ना कहीं स्टार्टिंग में मेंशन होता है कि यह पुराण इस कल्प का है, तो फिर आपको पता चल जाता है कि अच्छा इस कल्प के अंदर ऐसे लीला हुई। अधिकतर पुराण में मिल जाता है, या फिर कोई एक्सटर्नल जो पुराण है बाकी आचार्यों ने बाद में लिखा है उसके अंदर भी आपको डिटेल मिल जाती है। वैसे ही दूसरा जो भेद है उसको इष्ट भेद कहते हैं, मतलब कि ईश्वरीय सर्वोच्चता का भेद। हर पुराण में एक पर, एक प्रीडोमिनेंट डीटी होती है, मतलब कि यहाँ पर जैसे कि देवी भागवत है, इसमें देवी माँ को सर्वोच्च बताया गया है, तो वो उनके वहां पर ईश्वरीय सर्वोच्चता जो है, इष्ट भेद है, वो वहां पर इनके आ, इनके क्या बोलते हैं, देवी माँ के पक्ष में है, तो वहां पर देवी माँ को रखेंगे। यह भी कल्प के अनुसार ही होता है। काफी कल्प जिनका प्राइमरी जो उनका गुण होता है, जैसे कि हमारे तीन मुख्य गुण हैं, जो सात्विक, राजसिक और तामसिक, तो जो जो तीन हमारे गुण हैं उसमें जो भी मेजोरिटी गुण से उसके जीव होते हैं उनके लिए पर्टिकुलर डीटी को, पर्टिकुलर देवी देवता को उसका जो टॉप मोस्ट है वह वहां पर बताया जाता है। तो जैसे कि आप इसमें तो हमने पूरा डिटेल में नहीं बताया, हम जब वीडियो बताएंगे सारा लिस्ट के साथ बताएंगे। लघु भागवतामृत कर कर एक शास्त्र है, उसके अंदर डिटेल में बताया है कि क्यों कौन से कौन से कल्प के अंदर शिव जी को सुप्रीम बनाया जाता है, कुछ कौन से कल्प के अंदर देवी माँ को सुप्रीम बनाया जाता है, कौन से कल्प के अंदर ब्रह्मा जी को सुप्रीम बताया जाता है, कौन से कल्प के अंदर गणपति जी को सुप्रीम बताया जाता है। तो ये लिस्ट भी शास्त्रों में दिया गया है। हालांकि अधिकतर के अंदर नारायण भगवान ही सुप्रीम रखते हैं, परंतु जहां जहां इनका होता है उन सभी का लिस्ट भी शास्त्रों के अंदर दिया गया है। तो इसमें कुछ भी कंफ्यूज होने की बात नहीं है। जो पर्टिकुलर, जैसे कि आप देखिए, लोग अपने स्वभाव से अपने इष्ट को चूज करते हैं कि कुछ कितना भी आप कितना भी किसी को आप लॉजिकली समझा दो कि ये भगवान सुप्रीम है, पर उसको ये पसंद है तो उसी को सुप्रीम मानेगा। तो वो स्वभाव के अनुसार जो उसको चूज करते हैं ना, तो उसको शास्त्र समकक्ष रखने के लिए उसके लिए एक वेद व्यास जी ने एक पूरा शास्त्र लिखा कि यदि आपको शिव, आप शिव जी को मानते हो तो आपको शिव पुराण के अनुसार चलना है, तो फिर आपकी प्रगति होगी। वैसे ही यदि आप भगवान कृष्ण को मानते हो तो भागवत भागवत पुराण के अनुसार आपको चलना है, तो उसके लिए आपके पास भागवत पुराण है। वैसे ही देवी माँ को आप सुप्रीम मानते हो तो आप देवी भागवत पढ़कर उसके अनुसार चलो। ज्यादा चीज, ज्यादा चेंजेस नहीं होंगे, पर आपके भाव के अनुसार आपकी भक्ति वहां हो जाएगी। यदि सब कुछ एक ही रखते तो हर कोई जिसका भाव अलग है वो हर कोई को हम भक्ति में जोड़ ही नहीं सकते। यदि सैमसंग है, यदि एक ही फोन निकालता नोट टेन या फिर क्या अभी एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा ये आया है, बोले एक ही फोन निकालते हैं और, और को निकालना ही नहीं है। तो जिन लोगों को औरों को फोन लेना वो कैसे लेंगे? इसलिए कंपनी क्या करती है, वो छोटे भी बजट फोन भी निकालती है, कीपैड वाले भी निकालती है, फ्लिप फोन भी निकालती है, पाँच दस हजार वाले भी एकदम एस सीरीज भी निकालती है, और साथ में डेढ़ लाख का एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा भी निकालती है। तो जिसका जो सिचुएशन है उसके अनुसार वो एडजस्ट कर लेता है। अल्टीमेट काम क्या है कि आपको सुविधा मिले। वैसे ही सारे शास्त्रों का अल्टीमेट यही है कि आप इस भौतिक संसार से बाहर निकलो और आध्यात्मिक संसार में आप प्रवेश करो। उसके लिए आपके स्वभाव के अनुसार अलग-अलग शास्त्र दिए गए हैं। अब आपको यह करना है कि आपको जो भी इष्ट आपको आप एक्सेप्ट करते हो उनको सेंटर में रखो और को साइड में रखो और उन्हीं के प्रति अपना ध्यान देकर चलो। ज्यादा कुछ कोई बोले कि नहीं नहीं ये है, हाँ हाँ सही है, यही है, हाथ जोड़कर बोल दो। जैसे कि आप शैव हो, कोई वैष्णव आए, क्योंकि मैं वैष्णव हूँ, ठीक है, अब आप शैव हो और यदि कोई वैष्णव आकर बोलते हैं कि विष्णु भगवान विष्णु सुप्रीम है, आ, भगवान शिव नहीं है, तो बोलो हाँ हाँ भगवान विष्णु बड़े बड़े ही आ, बड़े ही दयालु हैं, मतलब उन्हीं की वजह से मैं आज शिव जी की भक्ति कर रहा हूँ, मतलब भगवान विष्णु के मंदिर जब जाता हूँ बड़ी शांति मिलती है। खत्म, झगड़ने की कहाँ जरूरत है। जब शिव कोई वैष्णव हो, जैसे कि मैं वैष्णव हूँ, अब कोई शिव जी के बारे में बोलता है तो मुझे उससे घृणा नहीं होती है, मुझे आनंद होता है, अरे वाह तुम शिव जी के भक्त हो। मेरा खुद का, मेरे खुद के घर का नाम शिव कृपा परिवार है, मतलब शिव कृपा आवास है, हमारे घर के ऊपर लिखा है शिव कृपा आवास। हमारी मिल थी पहले, अभी नहीं रही, उसका नाम भी शिव कृपा राइस मिल थी। मेरा पूर्व, मेरे दादे, मेरे सारे पूर्वज शिव, शिव, शिव भक्त थे। परंतु यही है, यह कॉमन चीज है कि जो शिव भक्त होते हैं शिव जी फिर उनको वैष्णव भक्ति में लगा ही देते हैं। आप प्रेमानंद जी महाराज को देखो, उन्होंने भी यही बोला है। आप इनको भी देखो, नरसिंह मेहता को देखो, उनका भी यही है। अधिकतर हर जगह आपको यही देखने को मिलेगा। तो हमें भी भगवान ने अभी वैष्णव बनाया है। तो जब कोई शिव जी के बखान करता है हमारे सामने तो हम बड़े प्रसन्न होते हैं, बहुत अच्छा लगता है सुनकर। यह नहीं होता कि नहीं नहीं शिव जी का क्यों बोल रहे हो, विष्णु सुप्रीम है। नहीं नहीं, आप, आप उसके पापा उसके पापा है, मेरे पापा मेरे पापा है। मुझे थोड़ा ऐसे बोलना है कि भाई नहीं नहीं मेरे बाप ही, तेरा भी मेरा ही बाप ही तेरा बाप है, कोई नहीं है, ऐसे नहीं होता है। आप जो अपने बाप का जब कोई वो बोलता है तो आप बोले अरे वाह अंकल, अरे अंकल तो बड़े अच्छे हैं, जब भी आते हैं तो सिंघाड़े लेकर आते हैं, केले लेकर आते हैं, आम लेकर आते हैं, बड़े बड़े ही बड़े ही बड़ी अच्छे हैं, मेरे मुझे हर बार सौ रुपए देकर जाते। सो आप किसी का बुराई नहीं करते हो, किसी को नीचा नहीं दिखाते हो। यह एक आध्यात्मिक क्वालिटी यह होती है, कभी नीचा दिखाने का मत सोचो। और कोई नीचा दिखा रहा है तो जानो कि वो अज्ञानी है, वो अभी वो है तो ठीक है, उसको रहने दो अज्ञान में, आप उनका बखान कर दो, तभी उसका हृदय परिवर्तन होगा भविष्य में, वरना नहीं होगा। ठीक है, so I hope this answer your question.
Actually मतलब बता रहे हैं कि हम तेरह साल के हैं और हम पूरा अ, रामायण लिख चुके हैं पूरा का पूरा।
Hmm
जैसे तुलसीदास जी लिखे थे पहले, हमको काक भुसुंडी जी सपना में आए थे, पूरा लिख के खत्म, मतलब अभी आदि कांड खत्म कर दिया और हमको उसको रिलीज करना है। तो आप बताइए प्रभु जी कि हम कैसे उसको रिलीज करें और कैसे लोगों तक वो पहुंचे कि हम रामायण पूरा खत्म, मतलब आदि कांड पूरा खत्म कर रहे हैं, उसको हमको छापना है, तो कैसे करके लोगों तक पहुंचे और कहाँ से अच्छा से पब्लिश करा पाए हम उसको।
जी जी, अ, पहले तो बहुत बहुत अ, बधाई हो कि आपका आपके इतनी छोटी सी उम्र के अंदर आप अपने अपने आप को ऐसे भगवान की सेवा में आप अ, दे रहे हो। अ, तो आपको बहुत बधाई हो। बहुत ज़्यादा लोग ऐसे नहीं हैं, हम आपकी उम्र थे, उम्र के थे तब कंचे खेलते थे, तो <laughs> अ, अच्छी बात है, यह सुनकर अच्छा लगता है कि हमारे Bharat में अभी ऐसे बच्चे बड़े हो रहे हैं कि इतनी उम्र से भगवान के बारे में इतना सोचते हैं। तो धन्यवाद, आप इसके इसको इसके अंदर आगे बढ़े रहे हैं। हम आपको यह चीज़ बताएंगे कि सबसे पहले तो आप पब्लिश की इतनी चिंता मत कीजिए, ठीक है। आप ज़्यादा चिंता कीजिए कि अ, इसको अधिक से अधिक अपनी प्योरिटी इससे बढ़ाइए, सबसे पहली बात ये है, ठीक है। पब्लिश बात, पब्लिश का क्वेश्चन सेकंड आता है। पहले आप पूरा लिखिए, उस पर मेडिटेट कीजिए, अपनी साधना को बढ़ाइए, अपनी साधना को इस स्तर पर बढ़ाइए कि आप इसका इसका प्रॉपर जो या पूरा जो रामायण आप जो लिख रहे हो, ना ही सिर्फ उसके शास्त्रोक्त सारे के सारे रेफरेंसेस दे पाओ, क्योंकि देखिए पर्सनल जो आपके सपने में कुछ आता है या फिर उससे जो आप लिखते हो वो फिर भी शास्त्रों से उसके संगत होना बहुत आवश्यक है। यदि आप, आप उसको शास्त्र का संगत नहीं दिखा सकते फिर उसको आप आ, वो शास्त्रोक्त मान्यता उसको नहीं मिलती। तो या तो किसी बहुत सारी रामायण है, उसका भी यदि आपको लिस्ट चाहिए तो हमारी पुस्तक में मिल जाएगा। चौबीस रामायण का लिस्ट तो हमने हमारी सारी प्रामाणिक रामायणों का हमने बता दिया है। तो आपको कहीं ना कहीं से उसको प्रूव तो करना होगा, क्योंकि सपने में आना वो भगवान जनरली आपके पर्सनल बेनिफिट के लिए देते हैं, वो आपके लिए होता है, हर किसी के लिए नहीं होता है, सबसे पहले, ठीक है। और फिर यदि आप उसको लोगों तक ले जाना है तो आपको लोगों तक ले जाने के लिए पहले उसको शास्त्र संगत बनाना होगा कि आप ये जो बोल रहे हो सपने में तो आया है, पर साथ में कौन से वाले रामायण में आप ना, आप इससे इसके सबूत दे पाओगे, हाँ इस, इस काकभूषणी रामायण में या फिर इस वाले रामायण में इसमें हमने यह पढ़ा। तो पूरा अच्छे से डॉक्यूमेंट बनाइए। उसके बाद हमारा सजेशन ये होगा कि सबसे पहला प्रिकॉशन ये है कि अपनी साधना पर ध्यान रखिएगा, क्योंकि जैसे फेम आता है ना, आप दे इसलिए रहे हो क्योंकि लोगों तक पहुंचे, लोगों तक पहुंचेगा तो आपका फेम बढ़ेगा, जैसे ही फेम बढ़ेगा आपकी साधना घटेगी और आपके, आपका जो पर्सनल साधना है और आपकी पर्सनल भक्ति है उसके ऊपर बहुत बड़ा डैमेज होगा। और आप अभी छोटे हो तो इस समय में सबसे ज्यादा वल्नरेबल समय हो, तो आपको सबसे पहला ये करना चाहिए कि आपके प्रतिदिन की कम से कम, यदि आप ये करना चाहते हो, नॉर्मली हम बोलेंगे कि इस उम्र में दो घंटा, एक दो घंटा काफी है, पर यदि आप सच में इस स्तर की बात कर रहे हो ना, तो हमारा सजेशन ये है कि आपका प्रतिदिन का कम से कम तीन से चार घंटे का आपका साधना होना चाहिए, दो घंटे का आपका नाम जप कम से कम होना चाहिए, एक घंटे का कम से कम शास्त्र पठन होना चाहिए, और एक घंटे का कम से कम किसी साधु का वो पढ़ना चाहिए, आप क्या बोलते हैं, सुनना चाहिए, प्रवचन सुन, सुनना चाहिए किसी पारंपरिक साधु का। चार घंटे का यदि आप प्रतिदिन साधना नहीं कर पाते हो ना, तो फिर सारी सिर्फ बातें हैं, फिर कुछ कुछ सब बेकार है, ठीक है, सिर्फ बातें हैं, फिर हवा में बातें हो जाएगी। आप अपनी प्योरिटी को बनाइए। चार घंटे का यह जो हम बोल रहे हैं साधना, वो साधना ठीक से कीजिए, कंसिस्टेंटली कीजिए, अपनी प्योरिटी को बढ़ाइए, एंड then फिर धीरे धीरे जैसे आप बड़े हो तब आपको परमिशन मिले अपने माता पिता से, सबसे उनके परमिशन से, उनके परमिशन के बिना नहीं, आप फोन के ऊपर धीरे धीरे यूट्यूब, इंस्टाग्राम, कहीं पर भी आप अपनी वीडियोस बनाना शुरू कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा जो आपने लिखा है उसके बारे में एक एक रील में बात करना शुरू कर सकते हैं। लोगों तक इस ज्ञान को पहुंचाइए, पहुंचाइए ऑथेंटिकली विद शास्त्रिक रेफरेंस, नॉट विदाउट शास्त्रिक रेफरेंस। यहाँ, यहाँ वहाँ बड़बड़ नहीं करना है, जो कि अभी जो लोग कर रहे हैं ना, बहुत आपको दिखेंगे ऐसे लोग करते हुए, तो वो नहीं करना है आपको। शास्त्रोक्त रेफरेंस के साथ वीडियोस बनाना शुरू कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए, लोगों को बताइए कि यह जो रामायण है जो मैंने लिखी है, तो पहले आप, अ, अ, उसके बारे में ज़्यादा बताइए, फिर ज़्यादा लोगों को रुचि आए, ऑलरेडी ज़्यादा लोग आपको जानना पसंद करें और आपसे प्रभावित होकर आपसे इंस्पायर हो और वो, आ, वो माने कि नहीं ये जो, अ, व्यक्ति बोल रहे हैं वो सही बोल रहे हैं और मैं उनकी रामायण पढ़ना चाहूंगा, तब जाकर फिर आप पब्लिश कीजिए। तब तक पब्लिशिंग की चिंता कोई भी मत कीजिए, ठीक है। जब तुलसीदास जी ने जब लिखी थी रामायण, उन्होंने पब्लिश नहीं की थी, उन्होंने लिख कर रख दी थी। फिर उनके अनुयायियों ने, वहां के राजा ने और जो सब लोग, उन्होंने, अ, नक्की किया कि हाँ तुलसीदास जी जो रामायण बोलते हैं ना वो बहुत ही अद्भुत है, तो हमें इसको पब्लिश करना चाहिए। उन्होंने खुद ने नहीं की थी। वैसे ही जितने भी महान कवि होते हैं वो कभी, तब तो पब्लिशिंग था भी नहीं ना, वो एक ही प्रति रहती थी और उसकी दूसरी लिखने के लिए भी सालों लगते थे पूरा उसको लिखने के लिए, दूसरी प्रति बनाने के लिए भी वो ताड़पत्री में से। तो आप इस पब्लिशिंग की जरा भी चिंता मत कीजिए, just focus on yourself right now. और जैसे ही आपकी साधना बड़ी हो और ज़्यादा आप प्रतिदिन चार, चार, तीन, चार घंटे जब आप अपनी साधना में दे पाए, उसके बाद जाकर आप फिर इंस-, अ, सोशल मीडिया पर आए, तब भी अपनी साधना को स्ट्रांग रखे, वरना सोशल मीडिया पर आकर फिर, अ, पूरा चेतना एकदम गिर जाने की बहुत ज़्यादा संभावनाएं रहती है। इसलिए यदि आप प्रचार में सच में, अ, आना चाहते हो तो अपनी साधना को स्ट्रांग करो एंड then फिर बिना किसी डर के प्रचार में घुसो और अच्छे से प्रचार करो। अपनी रामायण के बारे में बताओ, भगवान राम के गुणों के बारे में बताओ, अधिक से अधिक भगवान हन-, अ, हनुमान जी के बारे में बताओ, सारी लीलाओं के बारे में बातें करो, लोग जानेंगे, लोग सामने से इंस्पायर होंगे, फिर वो आपकी रामायण पढ़ना चाहेंगे, फिर आप पब्लिश कर सकते हो।
आपने एक, एक जगह बताया था कि ये चीजें जैसे अलग-अलग universe जो भगवान ने बनाया है, इसकी शुरुआत क्यों हुई, तो आपने एक स्टोरी के फॉर्म में बताया कि कुछ रेबेलियस जीव होते थे, हम जैसे जीव है जो अभी इस मटेरियल universe में फंसे हुए, हम रेबेलियस थे, इस वजह से इस जगह पे हम आ गए।
हम्म। हम्म।
बट मैं कहीं भी और भी जगह ढूंढने की कोशिश करा मैंने इस चीज को, बट स्टोरी फॉर्म में ही लोगों ने हमें बताया, मतलब एग्जैक्टली ऐसा कुछ शास्त्र में बताया नहीं गया है, या फिर हमें इसे बताने का तरीका एक स्टोरी ही मिलता है जिससे हम समझा पाए लोगों को।
हम्म। ओके, इसका आंसर आचार्य लोग देते हैं। हम आपको ब्रीफली बता दें इसको कि आचार्य जो जवाब देते हैं वो स्टोरी फॉर्म में ही देते हैं। रीजन इसका ये है कि हमारी, हमारी जो बुद्धिमत्ता है ना वो इस हद तक विकसित है ही नहीं कि हम इतनी सारी चीज़ों को समझ पाएं। यहाँ तक कि आचार्यों के बीच में भी इसके ऊपर डिबेट्स चलती है। हम आपको ऑनेस्ट दे रहे हैं, हम आपको कुछ यहाँ वहाँ बताने का हम हमारा कोई आ, क्या बोलते हैं इंटेंशन नहीं है, ये हम आपको ऑनेस्टली आंसर दे रहे हैं। आचार्यों में, अलग-अलग आचार्यों में आज भी डिबेट होती है कि जीव का भौतिक स-, भौतिक संसार में आने का मुख्य कारण क्या है, अभी भी होती है। इसके ऊपर बहुत सारी पुस्तकें अभी भी आपको अवेलेबल है, आपको मिल जाएगी, आप थोड़ा सर्च करेंगे। अ, जो अभी लेटेस्ट आचार्य जो है गौड़ी आचार्य, जो सबसे ज़्यादा लेटेस्ट में है उनका, बाकी जो, जो पूर्वाचार्य है शंकराचार्य, उनका तो वो उनका एक ही मत होता है जनरली, पर उससे सारे आंसर नहीं मिल पाते हैं हमको, इसलिए हमने फिर आगे आचार्यों के बारे में जितना पढ़ा, मध्वाचार्य, रामानुजाचार्य, निम्बार्काचार्य, उसके बाद गौड़ी आचार्यों के अंदर जितने भी आचार्य हुए हैं उनका यदि आप पढ़ना शुरू करेंगे तो आपको उसके अंदर मतभेद दिखेंगे, पर बहुत ही क्लोज क्लोज मतभेद है। तो यह इतना बड़ा टॉपिक है कि जब जनरली कोई यह प्रश्न पूछता है तो मेरा एक ही आंसर होता है कि हम, मैं मेरी बात कर रहा हूँ कि मैं उस स्तर पर अभी हूँ भी नहीं इसके बारे में बात कर पाऊँ। यह बहुत ही बड़ा टॉपिक है। और जब आचार्य को ऐसा पूछा जाता था, जनरली रिसेंट आचार्य, उन्होंने ऐसा, उनको जब पूछा वो यही बोलते हैं कि यह प्रश्न ऐसा प्रश्न है कि यदि प्रश्न का जवाब देंगे तो आप समझ भी नहीं पाओगे, तो बेस्ट यही है भक्ति करो, भगवान के पास चले जाओ और फिर भगवान से पूछ लो कि भगवान क्यों हमारा ऐसा हुआ, भगवान आपको जवाब दे देंगे। यह, यह एक अंतिम, अ, मतलब ये हमको आचार्यों से मिलता है। अब आप सोचिए, वह आचार्य जिन्होंने भगवत प्राप्ति कर ली है, यदि वह यह बोल रहे हैं तो हमें उनका सुनना चाहिए। ये कोई रैंडम व्यक्ति से हम नहीं सुन रहे हैं, वह इन, इन व्यक्ति से सुन, सुन रहे हैं जो लोगों ने भ-, भगवत प्राप्ति कर ली है, जो भगवान को हाथ में लेकर घूमते हैं, भगवान को नचाते हैं, जब बोले भगवान को आना ही पड़ता है, उन आचार्य की बात कर रहे हैं। वो लोग जब यह बोलते हैं तो हमें समझना चाहिए कि वो बोल रहे हैं कि हमारी, हमारी जो मन बुद्धि, हमारा विवेक उस, उस स्तर का है ही नहीं कि इस चीज़ को समझ पाए, तो हमें इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए और वो जो बोल रहे हैं उसके ऊपर हमें ध्यान देना चाहिए। तो I know that this is, this might not be the complete answer that you were looking for, पर, अ, यह ज़रूर है कि हमारे पास तो यही आंसर है, बाकी भविष्य में यदि हमें मिलेगा तो हम बताएंगे, ठीक है।